हेलो बच्चों, गुड आफ्टरनून, स्वागत है आपका, आपका make it easy के make it easy live classes में। ठीक है, चलिए अगर हम बात करते हैं पर डे जो हमारा सेशन चलता है वो चलता है हमारा पर सब्जेक्ट के हिसाब से, यानी मैथ्स चलती है, रीजनिंग चलती है, साइंस चलती है और क्या चलते हैं आपके पास जीके जीएस चलते हैं। लेकिन सैटरडे को जो हमारा सेशन होता है उसमें क्या होता है आपके मिक्स कंबाइंड चलते हैं, यानी आपका रीजनिंग भी वही होगी, मैथ्स भी वही होगी, जीके साइंस वगैरह सारे के सारे क्या होते हैं कंबाइंड होते हैं। ठीक है, तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं। आज का जो पोर्शन रहेगा वो आपके पास मैथ्स और रीजनिंग क्या रहेगा, मिक्स रहेगा। मैथ्स के भी क्वेश्चन मिलेंगे, रीजनिंग के भी क्वेश्चन मिलेंगे, मैथ्स के रीजनिंग के कहीं पर भी आपके पास रैंडमली क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। ठीक है, तो चलिए फटाफट से करते हैं स्टार्ट। सबसे पहला क्वेश्चन यहां पर है आपके पास, साफ साफ दिख रहा है हमें क्वेश्चन किसका पूछा गया है, यहाँ पर कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन पूछा गया है और यहाँ पर अल्फाबेट और क्या दे रखे हैं, नंबर दे रखे हैं। और हमें पता है कि जब आपके पास रीजनिंग के सेशन हम कर रहे थे वहां पर थोड़ा बहुत कॉन्सेप्ट हमने सीख लिया था कि किस तरीके से अगर आपके पास कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो उसको हम एनालाइज कर सकते हैं। हमने यहाँ पर अगर देखा है तो अल्फाबेट और नंबर देखे हैं, तो जहां पर भी अल्फाबेट और नंबर आते हैं तो वहां पर आपने एक ही चीज ध्यान रखनी है, और वो क्या ध्यान रखना है आपने कि अल्फाबेट का अगर कोडिंग उसे नंबर में कर रखी है तो उनके सीरियल नंबर पे ही क्या करेगा वो डिपेंड करेगा। तो फटाफट से देखो, आपको पता भी होना चाहिए कि कौन सा अल्फाबेट कौन से नंबर पर आता है। जब तक हमें उनका सीरियल नंबर नहीं पता होगा तब तक इस टाइप के क्वेश्चन करना थोड़े से क्या हो जाएंगे, टफ हो जाएंगे। तो फटाफट से बता दीजिए इसका आंसर क्या हो सकता है। पोटैटो का उसने कोड दे रखा है 32, 30, 42, 40 और 30। देखो वैसे कभी कभार वो क्या करता है, इसके बीच में डैश उसने दे रखा है जिससे क्वेश्चन को समझना और इजी हो गया, लेकिन कभी कभार वो डैश नहीं देता, वहां पर क्वेश्चन रहता तो वैसे ही है, लेकिन थोड़ा सा क्या हो जाता है, टफ हो जाता है। यहाँ पर उसने डैश दे दिया, साफ साफ उसने चीख चीख के हमें बोल दिया है कि भाई हर अल्फाबेट का कोड आपके पास एक का 32 है, एक का 30 है, एक का 40 है, एक का 2 है, फिर आपके पास 40 है, फिर कितना है 30। तो भाई नॉर्मली इसको सॉल्व करते हैं, फटाफट से देखते हैं। पोटैटो उसने बोला था पी हमें पता है 16 पर आता है, लेकिन जब उसने इसका कोड बनाया तो क्या कर दिया, 32 कर दिया, है ना। तो उसने क्या करा, जस्ट डबल उसका कर दिया। ओ की बात करते हैं तो वो कितने पर आता है, 15 पर आता है, 15 पर आता है, लेकिन जब उसने उसका कोड बनाया तो कितना कर दिया उसने, 30 कर दिया, है ना। सेम टी हमारा 20 पर आता है तो उसने 40 कर दिया, ए 1 पर आता है तो 2 कर दिया। यानी हमें साफ साफ पता चल रहा है कि जो भी यहां पर अल्फाबेट यूज हुए हैं वर्ड बनाने में, उसकी कोडिंग जब करी गई तो जो भी उसके सीरियल नंबर थे उसको क्या कर दिया गया, डबल कर दिया गया। तो यहां पर भी अगर हम देखेंगे इसमें टी की अगर हम बात करते हैं, अच्छा अब यहां पर थोड़ा सा चेंज हो रहा है, ये आपके पास टी की अगर बात कर रहा है तो यहाँ पर क्या दे दिया उसने, 32 दे दिया। फिर यू तो आपके पास 21 पर आता है तो 30 दे दिया, आर आपके पास 18 पर आता है इतना दे दिया, एन आई पी। ओहो, यहाँ पर थोड़ी सी गड़बड़ हो चुकी है। ये वाली जो कोडिंग है ये पहले वाले की ही क्या हो गई, रिपीट हो गई। फिलहाल खैर इसको अगर हम यहाँ पर छोड़ देते हैं तो पहले वाले से ही हम पता लगा चुके थे कि पोटैटो की जो उसने कोडिंग करी है नंबर में किस तरीके से करी है। यहाँ पर सिर्फ आपके पास मिस्टेक हो गई है टाइपिंग की, उसको छोड़ दो फिलहाल। तो अब हम क्या करेंगे कि रेडिश जो आपके पास अल्फाबेट इसमें यूज हुए हैं उसके सीरियल नंबर का क्या कर देंगे, डबल कर देंगे। आर आता है 18 पे, इसका मतलब जो भी आंसर हमारा होगा 36 से स्टार्ट होगा। 36 से अगर वो स्टार्ट होगा तो 1 और 2 यानी ए और डी में से ही कोई सा हमारा आंसर हो सकता है, ठीक है। अब आ जाओ किसमें, ए पे। ए वन पर आता है, लेकिन कोडिंग कैसे कर रहे हैं, डबल करके कर रहे हैं। ए वन पर आता है तो कोडिंग इसकी कितनी होगी, 2, यानी दूसरी जो हमारी नंबर होगी वो कौन सी आएगी, 2 आएगी। इसका है नहीं है, तो बस इतने से ही क्या आ गया हमारा आंसर। तो कभी भी कोडिंग डिकोडिंग के अगर आप क्वेश्चन करोगे तो ध्यान रखना पूरा का पूरा जो वहां पर वर्ड दे रखा होता है <coughs> उसको कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है, एक दो अल्फाबेट को कन्वर्ट करके ही हम क्या कर सकते हैं, आंसर वहां पे ला सकते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे कुछ हो रखा है क्या? अच्छा, इसके हिसाब से अगर हम चलते हैं यहाँ पर आ जाओ, 4 9 18, ऐसे देखो यहाँ पर भी थोड़ी सी मिस्टेक हो चुकी है, है ना। जो हमारे पास क्या है, सेकंड लास्ट है, एस 19 पर आता है तो यहाँ पर गलती से थोड़ा सा मिस्टेक और हो चुका है। आंसर हमारा कितना आ जाएगा, 38 वाला। बहुत बढ़िया, हाँ बस टाइपिंग मिस्टेक है, कुछ नहीं है, सिर्फ वो टाइपिंग मिस्टेक है। 38 के बदले क्या हो गया वहां पर, 36 हो गया है, ठीक है। तो हमने बस इसी तरीके से देखना है कि कैसे हम बाकी के ऑप्शन को एलिमिनेट करके अपने आंसर तक पहुंच सकते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। अब आपके पास मैथ्स का क्वेश्चन आ गया और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये वाला, एवरेज का। बहुत ज्यादा बार ये क्वेश्चन पूछा जाता है। क्वेश्चन का कॉन्सेप्ट हर किसी में वैसे लगेगा। ज्यादातर इस टाइप के क्वेश्चन क्या पूछे जाते हैं कि कुछ छात्रों का समूह था, 20 छात्र थे, 30 छात्र थे, 40 छात्र थे, उनमें एक शिक्षक की आयु ऐड कर दी जाती है तो औसत उतना बढ़ जाता है, एवरेज बढ़ जाता है। 30 छात्र थे, एक छात्र चला जाता है तो औसत घट जाता है, घटकर इतना हो जाता है। 40 छात्र थे, दो छात्र और आ जाते हैं तो औसत बढ़ जाता है। सारे के सारे क्वेश्चन में आपके पास क्या होगा, लिखा हुआ अलग होगा, लेकिन कॉन्सेप्ट यही रहेगा। फर्क पड़ेगा किसी के आने से और किसी के जाने से, तो वही वाला कॉन्सेप्ट हमारा यहाँ पे लगेगा। फटाफट से इसको भी सॉल्व कर दो। बस यहाँ पर कॉन्सेप्ट समझो कि इस टाइप का अगर क्वेश्चन आता है, यहाँ पर तो संख्याओं वाला दे रखा है, पेपर में यही क्वेश्चन रहेगा, बस वहां पर क्या दे देगा, छात्र दे देगा, छात्राएं दे देगा, कुछ भी वहां पर क्या कर सकता है, ऐड कर सकता है, वस्तु दे सकता है। तो हमने एक चीज ध्यान रखनी है, एवरेज का मतलब क्या होता है, जो हर किसी के लिए लगभग क्या होता है, बराबर होता है, वही हमारा एवरेज होता है। अगर एवरेज से कम वेट वाला, अगर मैं वेट की बात करूं यहां पर, ठीक है, एवरेज माना हमारा 40 है, छोटा सा कॉन्सेप्ट समझ लो कि एवरेज माना हमारा कितना है, 40 है।
यहां पर क्या होता है कि अगर 38 यानी एवरेज से अगर कम वाला बाहर चला जाएगा या फिर कम वाले को निकाल दिया जाएगा तो हमेशा एवरेज में क्या हो जाएगी, आपके पास वृद्धि हो जाएगी। और अगर एवरेज से ज्यादा वाला को निकाला जा रहा है तो एवरेज में हमेशा क्या होगी, आपके पास कमी होगी। ये चीज आपने ध्यान रखनी है। इसी का उल्टा अगर हम चलते हैं, अगर किसी के जाने से एवरेज बढ़ रहा है तो इसका मतलब जो गया है उसका जो वेट है वो एवरेज से कम रहा होगा। अगर किसी के जाने से एवरेज घट रहा है तो इसका मतलब वो जो व्यक्ति गया है उसका वेट क्या होगा, जाने वाले से ज्यादा होगा, यानी एवरेज से क्या होगा, ज्यादा होगा, तभी तो हमारा एवरेज घट रहा है। बस यही वाला कॉन्सेप्ट हमने लगाना है, ठीक है। 26 हो सकता है बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत बार ये क्वेश्चन रिपीट होता है, बहुत बार पूछा गया है क्वेश्चन, ठीक है। कॉन्सेप्ट समझ लो, यहाँ पे क्या कह रहा है, संख्याएं कितनी है हमारे पास, पांच संख्याएं हैं, चलो ठीक है। एवरेज कितना है, 30 है। एवरेज कितना है, 30। वो क्या कह रहा है, उनमें से एक संख्या निकाल दी जाती है तो औसत कितना हो जाता है, 31। एवरेज क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। तो भाई यहां से डायरेक्ट आपको समझ जाना चाहिए कि अगर एवरेज बढ़ रहा है तो जिसको निकाला गया होगा वो एवरेज से क्या होगा, कम होगा, ठीक है। एवरेज का मतलब यहां पर हम डायरेक्ट क्या निकाल सकते हैं, संख्या। संख्या हम कैसे निकालते हैं, एवरेज को ही हम क्या मानते हैं, कांस्टेंट मानते हैं। वहीं से हमें निकाली गई संख्या भी पता चल जाती है और जो संख्या ऐड करी है वो भी पता चल जाती है। बस हमने कुछ चीजें ध्यान रखनी है बेसिक बेसिक सी, कि अगर संख्या निकाली जा रही है, यानी जैसे यहां पर निकाली जा रही है ना, तो एवरेज अगर बढ़ रहा है तो निकाली गई संख्या एवरेज से कम होगी। यहीं पर अगर वो क्वेश्चन देता कि एक संख्या ऐड करी जाती है तब हम 30 प्लस क्या करते, सॉरी 30 के बाद क्या करते, प्लस करते, अगर एवरेज हमारे पास आता तो, ठीक है। चलो फिलहाल यहां पर एवरेज बढ़ रहा है तो इसका मतलब क्या है, जो संख्या निकाली गई वो पुराने एवरेज से कम रही होगी। अब मेन बात ये आती है कि कितनी कम रही होगी, तो बस आप ये देखो कि लास्ट में कितनी संख्याएं बची हैं। जो फर्क हमारा एवरेज पे पड़ा होगा, एवरेज के हिसाब से ही सारा का सारा फर्क किस पे पड़ता है, संख्याओं पे पड़ता है। तो फर्क पड़ने के लिए लास्ट में कितनी संख्याएं बची, चार संख्याएं बची, ठीक है ना। पांच संख्या थी, एक तो निकाल दी, बची हमारे पास चार। लेकिन फर्क पड़ेगा कितना, जितना फर्क एवरेज में पड़ा, क्योंकि जो एवरेज के साथ होता है वैसा ही हर संख्या के साथ होता है। इसका मतलब अगर एवरेज एक बढ़ रहा है तो हर संख्या में एक एक की क्या हो गई होगी, वृद्धि हो गई होगी। तो यहां पर देखो पहले 30 था, अब 31 हो गया, तो एवरेज में फर्क कितना का पड़ रहा है, प्लस वन का पड़ रहा है। और ये प्लस वन का फर्क कितनों के हिसाब से चलेगा, जो लास्ट में व्यक्ति बचे हैं, तो इंटू कितना कर देंगे, वन कर देंगे। 30 माइनस फोर अगर हम करते हैं तो आंसर कितना आ जाएगा, 26। तो इसका मतलब निकाली गई जो संख्या होगी वो कौन सी होगी, 26। बहुत बढ़िया।
निकाली गई संख्या कौन सी होगी? 26। देखो क्वेश्चन बहुत सिंपल सा है, ये आप टोटल निकाल के भी कर सकते हो, लेकिन पेपर में टाइम बचाना है तो वहां पर कॉन्सेप्ट आपको लगाने पड़ेंगे और यही कॉन्सेप्ट आपका हमेशा लगेगा। एवरेज बढ़ रहा है तो इसका मतलब क्या होगा, संख्या आपके पास कम वाली निकाली गई होगी। एवरेज घट रहा होता तो संख्या ज्यादा वाली आपकी निकाली होती। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ, चलो फटाफट से। फिर से आपके पास रेशो का क्वेश्चन आ गया है, अच्छा क्वेश्चन है। यहां पर कितने जने हैं? चार जने हैं। चार जनों में जो राशि बांटी जानी है वो इस हिसाब से बांटी जानी है, one upon three ratio one upon five ratio one upon six ratio one upon nine. और लास्ट में क्या उसने कंडीशन दी है कि बी और डी दो जने हैं, चार जनों में बांटा गया था, कंडीशन उसने दो के हिसाब से दे रखी है। और हमें पता है रेशो जो होता है वही आपके पास एक्चुअल वैल्यू का भी क्या होता है, छोटा सा रूप होता है। यानी जो आपके पास एक्चुअल संख्या होती है उन सबको अगर आप काट दो, मैक्सिमम कॉमन उसमें से काट दो, तो वही क्या बन जाता है, एवरेज बन जाता है। तो इसका मतलब क्या है, ओरिजिनल संख्या का ही बिल्कुल सरलतम रूप, बिल्कुल छोटा सा रूप क्या है आपका, औसत है, सॉरी रेशो है। तो जैसा जैसा रेशो के साथ होता है वैसा ही आपके पास एक्चुअल संख्या के भी साथ होता है। बी और डी के भागों में क्या होगा, आठ सौ बत्तीस रुपए का डिफरेंस होगा और यही डिफरेंस जो है हमें इन चारों में से एक आंसर तक ले जाएगा। तो फटाफट से बता दो इसका आंसर क्या हो जाएगा। इस टाइप के भी क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। चलिए एक मिनट मैं थोड़ा सा एडजस्ट कर लेता हूं कैमरा यहाँ पे, अब ठीक है। चलिए फटाफट से आंसर बता दिए। सबसे पहले तो देखो आपको एक बेसिक सी चीज ध्यान रखनी है, रेशो जो होता है उसका अगर हम बात करते हैं परफेक्ट फॉर्म की, तो परफेक्ट फॉर्म उसका हमेशा क्या होता है, इंटीजर के रूप में। इंटीजर का मतलब फ्रैक्शन भी नहीं होना चाहिए और पॉइंट भी नहीं होना चाहिए। लेकिन जो भी राशि यहाँ पर बांटी गई वो तो आपका फ्रैक्शन में बांटी जा रही है और हमें पता है चीज तभी बटेगी जब आपके पास क्या होगी, वो प्रॉपर रेशो में होगी। तो यहां पर आपको सबसे पहली चीज क्या करनी है कि ये जो फ्रैक्शन में दे रखा है रेशो, इसको कन्वर्ट करना है किसमें, प्रॉपर रेशो में। प्रॉपर रेशो में कैसे कन्वर्ट करते हैं, वहां पर इंटीजर चाहिए। इंटीजर का मतलब क्या है, अपॉन में कोई भी संख्या नहीं होनी चाहिए। इसीलिए जब हम फ्रैक्शन को कन्वर्ट करते हैं रेशो में तो हम संख्याओं का क्या लेते हैं, एलसीएम। एलसीएम क्या होता है, जो दी गई संख्याओं से कट जाता है। तो अगर आपके पास अपॉन वाली संख्याओं का एलसीएम लेंगे तो हमें ऐसी संख्या मिलेगी जो इन सभी नीचे वाली संख्याओं से कट जाएगी और कन्वर्ट हो जाएगी किसमें, इंटीजर में कन्वर्ट हो जाएगी और परफेक्ट फॉर्म आपको मिल जाएगी रेशो की। चलिए यहां पर सॉल्व करते हैं। ए बी सी और कौन है आपके पास, डी। क्या था इनका, वन अपॉन थ्री, यहां पर कितना था वन अपॉन फाइव, यहां पे कितना था वन अपॉन सिक्स और ये कितना था आपका वन अपॉन नाइन। कोई भी राशि तभी बढ़ सकती है जब वो आपके पास रेशो में देर की होगी, लेकिन कौन सा रेशो, एकदम परफेक्ट रेशो। तो यहां पर हम क्या करते हैं, सबका एलसीएम लेते हैं। एलसीएम कैसे लेते हैं, छोटी संख्या का डिवाइड अगर किसी बड़ी संख्या में जा रहा है तो छोटी संख्या हटाओ, बचा हमारे पास कितना, पांच, छह और नौ। हमने सिर्फ पांच और छह का क्या निकालना है, सॉरी पांच, छह और नौ का क्या निकालना है, हमने एलसीएम निकालना है। इसमें फिलहाल के लिए अगर मैं देखूं कि यहाँ पर को प्राइम नंबर कौन से हैं, तो पांच और किसकी बात कर लेते हैं, फिलहाल के लिए नौ की बात कर लेते हैं, या पांच और छह को भी आप देख सकते हो। पांच और नौ को अगर मैं सॉल्व करता हूं तो दोनों के दोनों आपस में को प्राइम है, तो को प्राइम का एलसीएम क्या होता है, उनका मल्टीप्लीकेशन। पांच निम पैंतालीस तो कम से कम आपके पास एलसीएम आएगा ही आएगा, लेकिन यहाँ पर छह बच गया। छह को भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो छह का मतलब कितना है, दो गुणा तीन, जिसमें से तीन पहले ही कैलकुलेट हो चुका है, तो बचा कितना आपके पास, दो। तो फाइनली हमें जो निकालना है एलसीएम दो और पैंतालीस का निकालना है। दो और पैंतालीस का एलसीएम कितना होता है, नाइन्टी होता है। तो यहां पर हमने एलसीएम कितना लिखना था, नाइन्टी। तो सब में हम क्या कर देंगे, नाइन्टी की मल्टीप्लाई कर देंगे। अब इसको सॉल्व करते हैं। जैसे हम इसको सॉल्व करेंगे आपको क्या मिल जाएगा, प्रॉपर फ्रैक्शन एक मिल जाए, सॉरी प्रॉपर रेशो मिल जाएगा। काटेंगे इसको तो कितना आ जाएगा, तीस। इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा, अट्ठारह। इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास, पंद्रह। और इसको काटेंगे तो कितना आ जाएगा आपके पास, दस आ जाएगा। अब आपके पास जो संख्या है उसमें कुछ भी कॉमन नहीं है और यही आपके पास परफेक्ट फॉर्म होती है किसकी, रेशो की। अब मेरे पास फाइनल रेशो है जिसके हिसाब से उनमें राशियां बांटी गई थी, लेकिन एक कंडीशन है। भाग दिया था किसका, बी और डी का, कि बी और डी के भागों के बीच में जो डिफरेंस है वो है 832। रेशो में भी हमें डिफरेंस दिख रहा है ना, रेशो में भी हमें डिफरेंस दिख रहा है, तो इसका मतलब अगर रेशो में डिफरेंस है तो वो आपके पास ओरिजिनल में भी डिफरेंस होगा, क्योंकि रेशो जो होता है वो ओरिजिनल का ही तो छोटा सा रूप है। तो इसका मतलब क्या है, यहां पर देखो डायरेक्ट हमें तो रेशो में पता है राशि, हमारे हिसाब से जो डिफरेंस आ रहा है वो कितने का आ रहा है, आठ का आ रहा है। लेकिन क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भाई मेरे को सब कुछ पता है, मेरे हिसाब से तो और अंतर आना चाहिए कितना, 832 का। तो हमारा जो डिफरेंस है 8 का वो किसके बराबर होगा, 832 के। तो 1 कितने के बराबर हो जाएगा, 104। अब एक रेशो बराबर कितना आ गया, 104 आ गया। अब आप किसी की भी वैल्यू निकाल सकते हो, टोटल निकाल सकते हो, सबका कंबाइंड करके कुछ भी निकाल सकते हो। क्या पूछा था, x का मान उसने पूछा था, <clears throat> x, x का मान पूछा था और x ही तो क्या है, हमारी राशि है। और राशि कैसे आएगी, रेशो पता है ना, यही रेशो तो क्या है आपके पास ओरिजिनल का बिल्कुल छोटा सा रूप है। तो सारे हिस्सों को जोड़ दो, सारे हिस्सों को अगर मैं जोड़ता हूं तो देखता हूं कितना आता है, तीस, चालीस, पचास, साठ, सिक्सटी एट और कितना हो जाएगा सेवेंटी थ्री। सेवेंटी थ्री रेशो टोटल मेरे पास राशि है, जिसमें से एक रेशो बराबर कितना है, एक सौ चार। तो गुणा कितना करेंगे, एक सौ चार। पूरा कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि सबका यूनिट डिजिट क्या है, अलग अलग। तो इसका मतलब डायरेक्ट यहाँ पे यूनिट डिजिट अगर आप निकालोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा। चार तिया कितना होता है, बारह होता है। तो यूनिट डिजिट कौन सा वाला होगा जिसके लास्ट में कितना हो जाएगा, दो। तो आंसर जो होगा हमारा यहाँ पे वो क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा।
क्लियर है? चलिए आंसर यहां पर हमारा क्या हो जाएगा, डी आंसर हो जाएगा। तो ध्यान रखना ऑप्शन को भी आपने ऑब्जर्व करना है। ऑप्शन अगर आप ध्यान से देखोगे सारे सात हजार के पास है, कोई दिक्कत नहीं है। यूनिट डिजिट सबका क्या है, अलग अलग। तो मेरे को देखो पेपर में ना सिर्फ ऑप्शन क्लिक करना होता है, आंसर नहीं दिखाना होता है। वहां पर सिर्फ ऑप्शन क्लिक करेंगे, जो सिर्फ यूनिट डिजिट से आ गया, चार तिया बारह, लास्ट में कितना हो जाएगा आपके पास, दो। ठीक है, आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। अब की बार आपका सीरीज का क्वेश्चन है, यहां पर मैं लिख देता हूं three five fifteen forty one dash और कितना है वन सेवेंटी थ्री। तो देखो किस तरीके से आपके पास आगे आगे नंबर बन रहे, तीन से पांच कैसे बना, पांच से पंद्रह कैसे बना, पंद्रह से इकतालीस कैसे बना। जिस तरीके से ये आपके पास इकतालीस तक पहुंचा होगा वैसे ही आपको आगे जाना है और नंबर पता करना है कि जहां पर क्वेश्चन मार्क है हमारा वहां पर कौन सा नंबर आएगा। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, तो सबसे पहले देखो कि इनके आपस में क्या सीरीज चल रही है, कौन सा इसमें आपस में ऑपरेशन चल रहा है जिससे हम क्या कर सकते हैं, आने वाला नंबर निकाल सकते हैं। तीन से पांच जैसे बनेगा उसी तरीके से पांच से पंद्रह बनेगा, उसी तरीके से पंद्रह से इकतालीस बनेगा। और जहां तक अगर आप पहुंच गए होंगे तो आपको पता भी चल गया होगा कि किस तरीके से सारे के सारे बन रहे हैं, तो आप आंसर भी फटाफट निकाल सकते हो। चलिए बता दीजिए फटाफट से इसका आंसर क्या हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन आपका लिखा हुआ है three five fifteen forty one dash और कितना वन सेवेंटी। अच्छा क्वेश्चन है, वैसे सिंपल सा क्वेश्चन है। देखो कभी भी इस टाइप के अगर क्वेश्चन आते हैं आपके पास, जैसे डायग्राम वाले क्वेश्चन पूछता है, डायग्राम में पूछता है कि कौन सा नंबर आएगा या फिर इस तरीके से कोई सीरीज दे दी, तो वो डिपेंड करता है माइंड पे क्लिक करने के। माइंड पे अगर आपका क्लिक कर गया तो बहुत जल्दी आप वहां पर क्या देते हो आंसर दे दोगे। तो लेकिन माइंड पे क्लिक तभी करेगा जब आप लोगों ने अच्छी खासी क्या कर रखी होगी, प्रैक्टिस इसकी कर रखी होगी। ठीक है भाई, जितने ज़्यादा तरीके मेरे को पता होंगे उतने ज़्यादा तरीके मैं यहाँ पे लगा सकता हूँ। चलिए यहाँ पर देखते हैं क्या हो सकता है इसका आंसर। तीन से पांच, पांच से पंद्रह, पांच से पंद्रह में तो मैं समझ गया पांच तिया पंद्रह, लेकिन फिर तीन दूनी छह होना चाहिए था, तब पांच तिया पंद्रह, फिर पंद्रह के साथ फोर्टी वन का रिलेशन नहीं बन रहा है। अच्छा यहां पर अगर मैं देखूं गैप, गैप कितने का आ रहा है, दो का आ रहा है। इसमें गैप देखूं तो कितने का आ रहा है, दस का गैप आ रहा है। इसमें अगर मैं देखूं तो गैप कितने का आ रहा है, छब्बीस का आ रहा है। बाकी तो मेरे को संख्या ही नहीं पता, और अगर संख्या ही मेरे को नहीं पता तो मैं गैप भी कैसे निकालूंगा। लेकिन अब इन गैप में थोड़ी सी सिमिलैरिटी देखो जरा, ध्यान से देखो। टू से तो खैर हमें उतना पता नहीं चल रहा है, लेकिन दस और छब्बीस को जब मैंने ध्यान से देखा तो दस मेरे को क्या लग रहा है, तीन का square plus one, nine plus one ten. छब्बीस मुझे क्या लग रहा है, पांच का स्क्वायर प्लस वन। तो यहां पर मैं कह सकता हूं कि हो सकता है उसने इस तरीके से सीरीज यहां पर बनाई होगी स्क्वायर वाली, जैसे कितना ऐड करा उसने, वन का स्क्वायर प्लस वन, यानी कितना ऐड कर दिया उसने, दो ऐड कर दिया।
यहां पर उसने क्या करा, तीन का स्क्वायर नौ प्लस वन यानी कितना ऐड करा उसने, दस ऐड करा। यहां पर कितना था, 26 का डिफरेंस था, 26 का डिफरेंस मतलब 5 का स्क्वायर 25 प्लस वन कितना ऐड करा उसने, 26। चलो ठीक है, फिलहाल के लिए सारे के सारे मैं गैप यहां पर बना चुका हूं। अब इसी के हिसाब से मैं क्या करता हूं, आगे पता करता हूं। 41 से पता करता हूं कि आगे क्या होगा। वन आ गया, थ्री आ गया, फाइव आ गया, यानी सारे के सारे क्या चल रहे हैं आपके ऑड नंबर चल रहे हैं। फाइव के बाद क्या आएगा, सेवन आएगा। तो यहां पर क्या होगा, सेवन का स्क्वायर और हर किसी में क्या हो रहा है, प्लस वन हो रहा है, यानी कितना होना चाहिए यहाँ पे, फिफ्टी होना चाहिए। फिफ्टी अगर मैं यहाँ पर करता हूं प्लस, क्योंकि डिफरेंस तो हमारा प्लस ही हो रहा है, यहां पर कितना आ जाएगा, 91 आ जाएगा। और अगर ये तरीका मेरा सही है ना, तो सेम इसी तरीके से 91 से क्या बनेगा, 173 बनेगा। अब कैसे बनेगा, मैं यहाँ पे सॉल्व कर देता हूं। पांच सात, तो अगला क्या होगा आपका, नाइन का स्क्वायर प्लस वन, नाइन का स्क्वायर प्लस वन यानी कितने का डिफरेंस होना चाहिए आपका, 82 का डिफरेंस होना चाहिए। 82 अगर जोड़ोगे तो कितना मिल जाएगा, 173 मिल जाएगा। तो आंसर जो होगा हमारा यहाँ पे वो कितना हो जाएगा, 91, क्योंकि जो गैप हमारा चल रहा था वो स्क्वायर प्लस वन चल रहा था। किसका स्क्वायर, ऑड संख्याओं का, कंटिन्यूअस ऑड संख्याओं का, वन का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, फाइव का स्क्वायर, सेवन का, नाइन का, और आगे बात करता इलेवन, थर्टीन, इस तरीके से हम क्या कर लेते, गैप निकाल लेते। क्लियर है, बहुत बढ़िया, 91। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ, फटाफट से करते हैं इसको। एचसीएफ एलसीएम का बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछा है। सबसे पहले अगर एचसीएफ एलसीएम का आप कोई क्वेश्चन करते हो तो आप इसी तरीके का क्वेश्चन क्या करते हो, स्टार्ट करते हो। तो मेरे हिसाब से तो सबका आंसर इसमें आ जाना चाहिए। वो छोटी से छोटी संख्या मुझे ज्ञात करनी है, निकालनी है, जो पांच से भी कटे, छह से भी कटे, आठ से भी कटे, दस से भी कटे और बारह से भी कटे, इन सबसे क्या कटनी चाहिए, पूरी की पूरी कटनी चाहिए। तो भाई हमें पता है कभी भी अगर मुझे कटने वाली संख्या निकालनी है दी गई संख्याओं से, तो वहां पर हम हमेशा क्या निकालते हैं, एलसीएम निकालते हैं। तो डायरेक्ट इसका एलसीएम निकाल देते हैं यहाँ पे फाइव सिक्स एट टेन और कितना आ गया, ट्वेल्व आ गया। अब एलसीएम निकालते समय छोटी छोटी चीजों का हमने ध्यान देना है कि अगर छोटी संख्याओं का डिवाइड बड़ी संख्याओं में जाता है तो वहां पर हम छोटी संख्याओं को एलिमिनेट कर देते हैं, क्योंकि बड़ी संख्याओं में ऑटोमेटिक वो चेक हो जाती है। पांच का डिवाइड दस में जाता है, पांच को हटा दो, छह का डिवाइड बारह में जाता है, छह का हटा दो। इसका मतलब हमें सिर्फ कैलकुलेट करना है कितना, आठ, दस और बारह, दो से कर देते हैं, चार, पांच और कितना, छह, फिर दो से कर दो, दो, पांच और कितना आपके पास, तीन। और जैसे ही आपको सारे के सारे को प्राइम नंबर आपस में मिल जाएं या फिर सारे के सारे प्राइम नंबर आपको दिख जाए, उसके बाद आप कैलकुलेट मत करो, क्योंकि उसके बाद अगर आप काटोगे तो वही नंबर रिपीट करोगे। देखो पांच तीन, फिर पांच से करोगे एक तीन, फिर तीन से करोगे एक, तो भाई वही वाला नंबर दोबारा क्या हो गया आपका, रिपीट हो गया ना। तो जैसे ही आपको ऐसे नंबर दिखते हैं वहां पर हम क्या करते हैं, डायरेक्ट उनकी मल्टीप्लाई स्टार्ट कर देते हैं ताकि थोड़ा सा टाइम हमारा वहां पे बच सके। तो करते हैं दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ पंजे चालीस, चालीस तिया कितना हो जाएगा एक सौ बीस। तो इन सबसे कटने वाली सबसे छोटी जो संख्या थी, जो सबसे पहले पड़ती थी, वो कौन सी हो जाएगी, वन ट्वेंटी हो जाएगी।
बहुत बढ़िया, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन था, ठीक है। लेकिन ध्यान रखना सिंपल जो क्वेश्चन होते हैं वो कॉन्सेप्ट बनाने के लिए होते हैं, आपको कॉन्सेप्ट समझना है वहां पे तब जाकर क्वेश्चन होता है, है ना। आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, प्रॉफिट एंड लॉस का है, बहुत ही इसको भी इंपॉर्टेंट कर देते हैं, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछ लिया जाता है और है बहुत ही सिंपल सा, बहुत ही छोटा सा क्वेश्चन है, बहुत ही अच्छा सा क्वेश्चन है, बहुत बार पूछा भी जाता है कि एक वस्तु को पांच परसेंट हानि के बदले दस परसेंट प्रॉफिट पर बेचने पर एक व्यक्ति को पचहत्तर रुपए एक्स्ट्रा प्राप्त होते हैं। यानी पहले वो क्या कर रहा था, पांच परसेंट लॉस पर बेच रहा था, फिर क्या कर रहा है वो टेन परसेंट प्रॉफिट पर बेच रहा है। तो जब उसने ऐसा करा ना कि पांच परसेंट लॉस से वो डायरेक्ट कहां पर पहुंच गया, दस परसेंट प्रॉफिट पर, तो उसको पता लगा कि भाई मेरे को तो पचहत्तर रुपए एक्स्ट्रा मिल गए हैं। तो उसने क्या पूछा है, वस्तु का सीपी कितना है, यानी जब आपके पास वस्तु का कॉस्ट प्राइस रहा होगा वो कितना रहा होगा, ढाई सौ रहा होगा, दो सौ रहा होगा, पांच सौ रहा होगा, या फिर कितना रहा होगा, टू ट्वेंटी फाइव। सिंपल ही तो गलत हो जाते हैं, सिंपल ही तो गलत नहीं करने हैं, क्योंकि मैंने आपको अब हर बार बताया है, बार बार मैं बताता हूं कि जो भी मेरिट बनती है वो सिंपल क्वेश्चन से ही बनती है, क्योंकि सिंपल क्वेश्चन सबके लिए इजी हैं। अगर इजी क्वेश्चन ही आप गलत कर दोगे तो मेरिट से वैसे ही बाहर हो जाओगे, क्योंकि टफ क्वेश्चन सौ में से नब्बे जनों के लिए टफ ही हैं। चलिए फटाफट से इसका आंसर बता दो, बहुत ही सिंपल सा है, बहुत ही प्यारा सा कॉन्सेप्ट इसमें लगता है, बस वहां पर कॉन्सेप्ट पे डिपेंड होती है सारी की सारी चीजें। सेवेंटी फाइव रुपए आपको इस पे फोकस करना है, सेवेंटी फाइव रुपए उसे एक्स्ट्रा मिल रहे हैं, क्यों मिले लेकिन सेवेंटी फाइव रुपए, कुछ तो उसने एक्स्ट्रा करा होगा तभी तो उसका एक्स्ट्रा रुपए मिल रहे हैं, वरना जितना उसे पहले मिल रहा था बाद में भी उतना ही मिलता। उसने सेवेंटी फाइव रुपए एक्स्ट्रा कमाने के लिए क्या करा, पांच परसेंट लॉस के बदले कितने पर बेचा उसको, दस परसेंट प्रॉफिट पर। अब बंदा पहले पांच परसेंट लॉस पर बेच रहा था, फिर दस परसेंट प्रॉफिट पर, तो इसका मतलब क्या है कि पहले उसने अपना लॉस कवर करा होगा पांच परसेंट का, जब लॉस कवर करा होगा उसने पांच परसेंट का तब वो क्या हो गया होगा, न्यूट्रल हो गया होगा, ना प्रॉफिट ना लॉस, लेकिन वो दस परसेंट प्रॉफिट पर भी गया। तो इसका मतलब ध्यान से देखो उसने कितना परसेंट एक्स्ट्रा करा, पांच परसेंट उसने लॉस भी कवर करा, दस परसेंट उसने प्रॉफिट भी कमाया, तो टोटल कितना परसेंट, पंद्रह परसेंट। तो ये था इसका कॉन्सेप्ट। सिंपल भाषा में आप ये ध्यान रख सकते हो कि कभी भी इस टाइप का अगर क्वेश्चन आता है, अगर वहां पर अपोजिट बातें चल रही हैं प्रॉफिट या लॉस की, लॉस या प्रॉफिट की, तो परसेंटेज को जोड़ दो। अब कॉन्सेप्ट समझ लो इसका, लॉस और प्रॉफिट पहले कितने परसेंट का था, पांच परसेंट का, फिर कितने परसेंट का प्रॉफिट था, बीस परसेंट का, बीच में क्या रहा होगा आपके पास, सीपी रहा होगा। सबसे पहले उसने पांच परसेंट क्या करा, कवर करा, पांच परसेंट उसने कवर करा तो वो अपने सीपी पर पहुंच गया, यानी जितने की वस्तु खरीदी थी वहां तक वो पहुंच गया, ना प्रॉफिट ना लॉस। तो उसने कितना कवर करा है, पांच परसेंट कवर करा उसने यहां पे, लेकिन इसके बाद वो और आगे चले गया, कितना, ट्वेंटी परसेंट आगे चले गया। तो इसका मतलब टोटल उसने कितना परसेंट करा, अच्छा टेन परसेंट था, टेन परसेंट, यहाँ पर भी टेन परसेंट, तो टोटल फिफ्टीन परसेंट उसने कवर करा, लेकिन इस फिफ्टीन परसेंट को कवर करने पर उसको कितना एक्स्ट्रा मिले, सेवेंटी फाइव। और हमें पता है सीपी तो हमेशा कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। तो पंद्रह से काटो, पंद्रह पंजे पिचहत्तर, एक परसेंट बराबर अगर पांच है तो सीपी तो हमेशा हंड्रेड होता है। तो इसका मतलब वो वस्तु कितने रुपए की रही होगी, पांच सौ की रही होगी, है ना। बहुत ही प्यारा सा क्वेश्चन है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, ठीक है। बहुत सारे पेपरों में रिपीट होता है डायरेक्ट आपका। तो कुछ बेसिक सी चीजें आप लोगों ने ध्यान रखनी है बस। अगर रटना है तो रटने के लिए मैं आपको कह सकता हूं कि कभी भी इस टाइप का क्वेश्चन अगर आपको डायरेक्ट मिलता है अपोजिट में तो उसको प्लस कर दो और वैल्यू के इक्विवेलेंट रख दो, लेकिन कॉन्सेप्ट समझना है तो भाई ये भी देखो उसको पिचहत्तर रुपए एक्स्ट्रा मिल क्यों रहे हैं, है ना। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। अगला क्वेश्चन फटाफट से बताओ क्या होगा। लगभग वैसा ही क्वेश्चन है, लेकिन थोड़ा सा कॉन्सेप्ट यहां पर क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। किसी वस्तु पर लाभ है वन ट्वेंटी परसेंट, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यदि सीपी, क्रय मूल्य यानी सीपी, यदि सीपी दस परसेंट से बढ़ जाता है, यानी सीपी को दस परसेंट बढ़ा दिया जाता है और विक्रय मूल्य वही रहे, यानी जितने में वो पहले बेच रहा था उतने में वो अभी बेचेगा, तो लाभ का जो मार्जिन हमारा होगा वो क्या होगा, यानी अब वो लाभ कितना कमा रहा है। तो बस जहां पर भी बात परसेंटेज पे चलती है, सबसे छोटा सा एक कॉन्सेप्ट है कि सीपी को हमेशा कितना मान लो हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड पे कोई भी परसेंटेज कैलकुलेट करना बहुत ईजी होता है। तो चलो इसको बता दो क्या हो सकता है इसका आंसर। फिफ्टी परसेंट हो सकता है कि सिक्सटी परसेंट हो सकता है कि हंड्रेड परसेंट हो सकता है या नाइन्टी परसेंट हो सकता है। फटाफट से बता दो क्या हो सकता है इसका आंसर। हंड्रेड हो सकता है। बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है, लॉजिकल क्वेश्चन है पूरा का पूरा। कुछ भी आपको ना तो इसमें फॉर्मूला लगाना है ना ही कुछ, सिर्फ सिंपल सा लॉजिक आपने यूज करना है और फटाफट से आपको पता चल जाएगा कि इसका आंसर क्या होगा। चलिए अब तक तो मेरे हिसाब से तो आ जाना चाहिए था। मैंने कहा है ना जहां पर भी परसेंटेज की बात चले कुछ समझ में ना आए तो सीपी को मान लो हंड्रेड, क्योंकि सीपी से ही हर चीज क्या करती है, रिलेट करती है। भाई प्रॉफिट हो रहा है सीपी, लॉस हो रहा है सीपी, प्रॉफिट लॉस हमेशा डिपेंड करता है सीपी पर। किसी वस्तु पर लाभ एक सौ बीस परसेंट है तो भाई मैं मान लेता हूं कि मैंने वस्तु कितने रुपए की खरीदी, सौ रुपए की, सौ रुपए मान लेते हैं, है ना, वस्तु सौ मान लेते हैं। हालांकि सीपी आपका कुछ भी हो सकता है, फिलहाल हम कितना मान लेते हैं सौ, ताकि कैलकुलेशन थोड़ी सी क्या हो जाए, इजी हो जाए। अब आ जाओ, प्रॉफिट कितना है, 120% है, ये भी ध्यान रखना। अगर प्रॉफिट 20% का होता तो वस्तु कितने की होती, 120 की होती, लेकिन प्रॉफिट यहां पर कितना है, 120% का है, तो भाई 100 पे जितना परसेंटेज आपका प्रॉफिट दिया होता है उतना ही जोड़ देते हैं। 120% अगर प्रॉफिट है तो इसका मतलब वस्तु जो है हमारी वो कितने की हो गई होगी, 220 की हो गई होगी। ठीक है, यहां तक भी ठीक है। अब कंडीशन होती है स्टार्ट। कंडीशन क्या कह रहा है कि सीपी जो है वो 10% अब आप बढ़ा दो, तो हमारे पास जो न्यू सीपी है वो 10% बढ़ जाएगा। क्या हमें कुछ कैलकुलेशन, कैलकुलेशन करने की जरूरत है? कुछ भी नहीं। सीपी कितना था 100, 10% बढ़ जाएगा तो कितना हो जाएगा, 110 रुपए मान लेते हैं। अब के बाद 110 रुपए हो जाएगा। एसपी तो अभी भी सेम रखने के लिए कहा उसने, एसपी तो अभी भी वही रहेगा 220। क्या कहा था उसने, विक्रय मूल्य वही रहेगा। तो अब उसने बोला प्रॉफिट कितना होगा, भाई साफ साफ आपको दिख रहा है 110 में खरीदा 220 में बेचा तो प्रॉफिट कितने का होगा, 110 का। प्रॉफिट और लॉस होता किस पर है, क्वेश्चन स्टार्टिंग में ही हमने, हमने बता दिया था। प्रॉफिट और लॉस हमेशा आपका सीपी पर होता है, डिवाइडेड बाय कितना सीपी। लेकिन ध्यान रखना अगर वो कंडीशन चेंज कर रहा था तो लास्ट में भी उसने कंडीशन के हिसाब से ही पूछा है। कितना हो जाएगा, 110 इंटू कितना कर देंगे 100, काटो इसको, बचा 100। तो इसका मतलब अगर हमारा सीपी 10% बढ़ जाता है, एसपी वही रहता है, तो अब की बार जो हमें प्रॉफिट होगा, जो पहले 120% हो रहा था, अब की बार कितना हो जाएगा, 100% प्रॉफिट हो जाएगा। क्लियर है? चलिए बहुत बढ़िया, 100। नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ। यदि 27 लोग 8 घंटे काम 15 दिन में, फिर आपके पास एमडीएच मसाले जो चलते हैं वही वाला फॉर्मूला हमारा लगेगा, MDH man into day into hour work, इसी तरीके से आपका फॉर्मूला होता है ये वाला, जिसे हम कहते हैं M one D one T one और M one D one T one divided by कितना हो जाता है, डब्ल्यू वन हो जाता है। वर्क लिख, एक minute, M one D one T one divided by W one, M two D two T two divided by कितना आपके पास डब्ल्यू टू। टी के बदले आप एच भी लिख सकते हो, आर से टी का मतलब भी क्या होता है टाइम। एम डी एच करना है तो एम डी एच कर सकते हो, एम डी टी करना है तो एम डी टी आप कर सकते हो। इसी क्वेश्चन को अगर हम डायरेक्ट लिखें तो M one D one T one इसके साथ आता है दूसरा work, M two D two T two इनके साथ आता है पहले वालों का वर्क। बस एम का मतलब सब्जेक्ट जो भी काम कर रहा है, डी का मतलब क्या होता है दिन कितने लग रहे हैं, टी का मतलब क्या होता है टाइम कितना लग रहा है, आवर्स में या मिनट में कुछ भी हो सकता है। डब्ल्यू का मतलब यह है कि भाई इतनी सारी चीजें अगर हो रही है तो काम हो क्या रहा है, डब्ल्यू हमारे पास होता है वर्क। बाकी ये सारी चीजें क्या हैं सेम। हमेशा आपके पास क्या दिए रहते हैं, दो स्टेटमेंट दिए रहते हैं। पहले स्टेटमेंट में जो यूज होगा वो एम वन में आ जाएगा, दूसरे स्टेटमेंट में जो यूज होगा वो किस में आ जाएगा, एम टू में आ जाएगा। ठीक है, चलो यहां पर करते हैं। पहला स्टेटमेंट 27 लोग कह रहा है तो एम वन के बदले कितना रख दो, 27 रख दो।
दिन में आठ घंटे काम करते हैं तो इसका मतलब आठ घंटे है तो टी हमारा कितना हो जाएगा, आठ हो जाएगा इंटू बारह दिनों में काम कर रहे हैं, कितने डेज लग रहे हैं, बारह लग रहे हैं। क्या कार्य, क्या काम कर रहे हैं, एक काम कर रहे हैं और अगली बार भी वही काम हो रहा है तो काम रखने की जरूरत नहीं, क्योंकि दोनों साइड काम क्या है, सेम है, दोनों साइड आप रखोगे तो वो कट जाएगा। फिलहाल के लिए एमडीटी से ही हमारा काम चल जाएगा। अब यही जो काम है वो करना है कितनों ने, अट्ठारह लोग ने, तो डिवाइडेड बाय, सॉरी कितना आ जाएगा, इक्वल टू में अट्ठारह हो जाएगा, मल्टीप्लाई बाय कितने घंटे काम कर रहे हैं, नौ घंटे काम कर रहे हैं, कितने दिन में पूरा करेंगे, तो हमें यहां पर क्या निकालना है, डी टू निकालना है। बस इतना सा इसको सॉल्व करना था। बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन आते हैं इसके, ध्यान रखना बस इसमें कि सब्जेक्ट हमारा क्या होता है, जो काम करता है। डी और टी में कभी भी कोई कंफ्यूजन नहीं होती, कंफ्यूजन कभी कभार किस में हो जाती है, वर्क में हो जाती है या फिर सब्जेक्ट में हो जाती है। ठीक है, चलो फिलहाल यहां पर इसको सॉल्व करते हैं, काटते हैं। छह दूनी बारह, छह तिया अट्ठारह, नौ तिया सत्ताईस, कुछ छूटा क्या हमारे पास? अच्छा सत्ताईस से सत्ताईस कटा, आठ दूनी कितना हो जाएगा आपका, सोलह। तो आंसर कितना हो जाएगा इसका, सी। बहुत बढ़िया, नेक्स्ट क्वेश्चन आ जाओ, फटाफट फटाफट निपटाते हैं इसमें। आ, क्या क्वेश्चन है, फिर से आपके पास कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन आया। इससे पहले हमने क्या समझा था, जब आपके पास अल्फाबेट की कोडिंग वो करता है नंबर में तो वो सीरियल नंबर पे डिपेंड करता है। यहाँ पर अल्फाबेट की कोडिंग किस में कर रखी है, अल्फाबेट में कर रखी है। तो आपको ध्यान रखना है कि अल्फाबेट की कोडिंग अगर अल्फाबेट में होती है तो या तो उसने गैप दे रखा होता है या फिर क्या दे रखा होता है, रिवर्स। बस यही दो तरीके से क्या करता है वो कोडिंग करता है। इसी में क्वेश्चन को वो क्या कर सकता है, थोड़ा सा घुमा सकता है। तो फटाफट से बता दो जरा इसका आंसर क्या होगा। अच्छा क्वेश्चन है। एक्ने के उसने दे रखे हैं कोड एक्स जेड वी एम, ठीक है, बॉडी का दे रखा है एल वाई बी डब्ल्यू और हमसे पूछा है ईविल का। तो फटाफट बता दो जरा, तब तक मैं यहां पर लिख लेता हूं। ये हो गया, इसका कोड क्या है, एक्स जेड वी और एम, ठीक है। अगला उसने क्या बोला, बॉडी बोला। बॉडी का कोड क्या दे रखा है, एल वाई बी और डब्ल्यू। हमसे पूछा है किसका, ईविल का। फटाफट से बता दो जरा इसका कोड क्या होगा। अच्छा सा क्वेश्चन है, प्यारा सा क्वेश्चन है, बस ध्यान रखना कि क्या उसने यहाँ पर गैपिंग करी है या फिर रिवर्स करा है। यही दो तरीके तो हैं सॉल्व करने के, इसके अलावा तो कोई तरीका है ही नहीं हमारे पास, है ना। जो भी गैपिंग वाला होता है उसी में उसी में थोड़ा सा चेंज करता है, प्लस माइनस कर देता है बस, बाकी तो क्या करता है वो। रिवर्स वाला भी चेक कर लेना इसमें। चलो खैर फिलहाल अब देखते हैं, क्योंकि अब तक मेरे हिसाब से तो हो जाना चाहिए था। यहां पर अगर हम बात करते हैं और थोड़ा सा अगर मैं जरा ध्यान से देखूं तो आप ये चीज भी ध्यान रखना, हर बार जरूरी नहीं है कि पहले अल्फाबेट जो लिखा गया है उसका कोड पहला ही होगा, दूसरा तीसरा चौथा या रिवर्स में भी उसका कोड हो सकता है। जैसे यहां पर अगर हम देखें यहां पर अगर हम देखते हैं तो मेरे को ए और जेड में सिमिलैरिटी लग रही है, क्योंकि ए का रिवर्स क्या होता है, जेड होता है। सी और एक्स में भी मेरे को क्या लिख रही है, सिमिलैरिटी, क्योंकि वो क्या होते हैं, एक दूसरे के रिवर्स होते हैं। ठीक है, तो यहां से हम ये समझ गए कि हाँ भाई इनमें क्या हो सकता है, रिवर्स हो सकता है। इसमें आ जाओ, एन का रिवर्स क्या होता है, एम होता है, और ई का रिवर्स क्या होता है, वी होता है। तो यहां से हम ये समझ गए कि उसने क्या कर रखा है, आपके बार रिवर्स कर रखा है, लेकिन सीरियल वाइज रिवर्स नहीं कर रखा है, उसने क्रॉस में क्या कर रखा है, रिवर्स कर रहा है। एक गैप के बाद क्या कर रखा है उसने, रिवर्स कर रखा है। तो चलो ठीक है, अगर ये वाला तरीका हमारा ठीक है तो ये भी देख लेते हैं। बी का रिवर्स वाई होता है, एल का ये होता है, डी का डब्ल्यू होता है, बी का वाई होता है। चलो ठीक है, यहां से अब हम हंड्रेड परसेंट श्योर हो गए कि हमारा जो आंसर होगा वो रिवर्स में ही निकलेगा, तो लगा दो रिवर्स। ई का रिवर्स क्या होता है, वी, वी का रिवर्स क्या होता है, ई होता है, तो ई वी से स्टार्ट होना चाहिए। आंसर हमारा क्या हो जाएगा इसका, सी आंसर हो जाएगा। E V O R, over नहीं होगा, आंसर इसका क्या होगा, सी ई वी ओ आर। जरा ध्यान से करो, बस एक अल्फाबेट आपने चेंज कर दिया। चलिए अब अगर हम बात करते हैं कोर्स की, तो अगर आपको लगता है कि हाँ भाई रीजनिंग मेरे को थोड़ी सी और स्ट्रॉन्ग अपनी करनी है, क्योंकि टेक्निकल पेपर की अगर हम बात करें जहाँ पर नॉन टेक्निकल स्टार्ट हो जाता है, वहाँ पर थोड़ी सी दिक्कत कभी कभार आ जाती है टेक्निकल वाले बच्चों की, क्योंकि टेक्निकल तो उन्होंने अच्छे तरीके से कर रखा है लेकिन नॉन टेक में उतना ज़्यादा फोकस उनका नहीं रहता। तो अगर आपको लगता है कि हाँ भाई हमें अपनी रीजनिंग स्ट्रॉन्ग करने की जरूरत है, तो आप बैच ले सकते हैं। विनर्स बैच जो डेडिकेटेड है पूरा किसको, सिर्फ और सिर्फ रीजनिंग को, जो भी आपके नॉन, जो भी आपके टेक्निकल पेपर होते हैं जिसमें भी नॉन टेक आती है, मैथ्स रीजनिंग जो आपके पास आती है उसके रिलेट करते सारे के सारे कोर्स हमारे ऐप पर है। इसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, make it easy live classes है, ये ऐप, ऐप आपको क्या करनी है, डाउनलोड करनी है। उसमें बहुत सारे आपको कोर्स दिख जाएंगे, जो भी कोर्स आपको सही लगेगा वहां पर आपके पास टेक्निकल कोर्स भी है और नॉन टेक कोर्स भी है। अगर आपको लगता है कि किसी सब्जेक्ट का मेरे को स्पेशल कोई कोर्स लेना है तो हर सब्जेक्ट के बने हुए हैं, जैसे मैथ्स का बना हुआ है, रीजनिंग का बना हुआ है, जीके का बना हुआ है, साइंस का बना हुआ है, इंग्लिश का बना हुआ है, ये सारे के सारे कोर्स आप क्या कर सकते हो, इंडिविजुअल ले सकते हो। लेकिन अगर आपको लगता है कि मैं कंबाइंड इनको लेना चाहूँ तो कंबाइंड एक आपके पास कंप्लीट नॉन टेक्निकल नाम से कोर्स बना हुआ है, उसमें आपके पास general studies, general science, maths और रीजनिंग, ये सारे के सारे क्या होंगे एक साथ आपके कवर हो जाएंगे। ठीक है, तो जो भी आपकी इंक्वायरी होगी आप इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं, या फिर अगर आपको देखना है कि कौन-कौन से कोर्स अवेलेबल हैं तो आप उसके लिए हमारी ऐप डाउनलोड कीजिए प्ले स्टोर से, और उसको जैसे आप लॉगिन करेंगे तो वहां पर आपको सारे के सारे कोर्स दिख जाएंगे। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन की अगले। तो ये है हमारे पास अगला क्वेश्चन, फिर से कोडिंग डिकोडिंग का क्वेश्चन है, फिर से आपके पास अल्फाबेट दे रखे हैं, फिर से आपके पास नंबर दे रखे हैं। तो यहां पर जो आपको देखना है बस थोड़ी थोड़ी सी चीजें एनालाइज करनी है। अल्फाबेट टू नंबर दे रखा है तो इसका मतलब सीरियल नंबर पे वो क्या करेगा, डिपेंड करेगा। अल्फाबेट टू अल्फाबेट दे रखा है तो इसका मतलब या तो वहां पर गैपिंग चल रही होगी या फिर वहां पे क्या चल रहा होगा, रिवर्स चल रहा होगा। बस यही दो चार तरीके हैं इनके पास, उसी में आपस में वो खेलते रहते हैं क्वेश्चनों में, बाकी कुछ नहीं करते। तो फटाफट से बता दो जरा इसका आंसर क्या हो जाएगा। N is equal to twenty eight है, O R E is equal to seventy six है, पी ए एल ई का उसने पूछा है कि अगर आप एन से कोड निकाल लिए, ओ आर ई से कोड निकाल लिए, तो जिस तरीके से आपने कोड निकाले होंगे पी ए एल ई को भी वैसे के वैसे आप बता दीजिए कि कैसे बनेगा उसका कोड। तो चलिए यहाँ पर करते हैं इसको सॉल्व फटाफट से। एन से ही वैसे हमें पता चल जाएगा सारा का सारा, सिंगल अल्फाबेट तो बहुत सिंपल सा होता है। एन कितने पर आता है आपका, 14 पर आता है। कोड क्या बना दिया उसने, मल्टीप्लाई बाय 2 करके। एन कितने पर आता है, 14 पे, कोड उसने बना दिया मल्टीप्लाई बाय 2, यानी कितना हो गया हमारा 8 हो गया। इसको भी चेक कर लेते हैं, वैसे तो चेक करने की फिलहाल जरूरत नहीं है यहाँ पे क्योंकि एन ने ही सब कुछ बना दिया, लेकिन हम यहाँ पर बात कर रहे हैं पूरा डिटेल डिस्कशन की, तो देख लेते हैं कैसे बन रहा है 76। ओ की बात करें तो कितने पर आता है, 15 पर आता है, आर 18 पर आता है, ई कितने पर आता है आपका 5 पर आता है। कैलकुलेट अगर हम इसको करते हैं 20 और 38, 38 का अगर हम डबल करेंगे तो आंसर कितना हो जाएगा 76। चलो ठीक है, अब हम 100% कंफर्म हो गए। अब बात करते हैं क्या पूछा था उसने, पी ए एल ई। पी की बात करते हैं 16 पर आता है, ए 1 पर आता है, एल 12 पर आता है और ई कितने पर आता है आपका 5 पर आता है। बस अब इसको हमने क्या करना है, जोड़ना है और लास्ट में हमने क्या कर देना है, मल्टीप्लाई बाय 2 हमने कर देना है। 16 और 12 कितना हो जाएगा 28, यानी कितना हो जाएगा 34। 34 गुणा 2 अगर हम करते हैं तो आंसर हमारा कितना हो जाएगा 68। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, आंसर कितना हो जाएगा 68। तो बस देखो आप क्या करो, क्वेश्चन को ना एनालाइज करना सीखो। क्वेश्चन करने से मतलब मत रखो, क्योंकि इसी टाइप के क्वेश्चन जरूरी थोड़ा ना यही वाला आएगा, क्वेश्चन उसी टाइप के पूछे जाते हैं। तो अगर सही तरीके से आपने एनालाइज करा है तो आप उस टाइप के जो भी क्वेश्चन किसी भी तरीके से अगर वो पूछे आप इजीली उसको सॉल्व कर सकते हो। बस कंडीशन क्या है कि आपने उस तरीके के क्वेश्चन अच्छे तरीके से क्या करे हैं, एनालाइज करे हैं तब। नेक्स्ट आ जाओ, चलो अगला क्वेश्चन आ जाओ। अच्छा, आपकी बार मैथमेटिकल ऑपरेशन का आपको दे रखा है क्वेश्चन, क्या पूछ रहा है वो, after interchanging the given two numbers what will be the value of इतना, यानी ये दो नंबर आपने क्या करना है, इंटरचेंज करने हैं। एक इक्वेशन आपको दे रखी है बड़ी सी, इस इक्वेशन में आपने 3 एंड 6 जो होंगे उनको आपस में क्या कर देना है, इंटरचेंज। इंटरचेंज का मतलब क्या है, जहां पर 3 है वहां पर 6 आ जाएगा, जहां पर 6 है वहां पर कितना आ जाएगा, 3 आ जाएगा। बाकी किसी को भी चेंज नहीं करना, ना साइन चेंज करना है ना नंबर चेंज करना है। उसके बाद बॉडमास का रूल लगाना है और आंसर हमने बता देना है। चलो तब तक मैं यहाँ पे लिख देता हूं, 6 plus 7 into three minus eight divided by कितना हो जाएगा 4। तो चलिए फटाफट से बता दीजिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, और हर कोई बच्चा इसको सॉल्व कर लेगा, ठीक है। जल्दीबाजी में गलत मत कर देना, बस यही क्वेश्चन होते हैं जो किसी इंसान को आगे भी ले जा लेते हैं और पीछे भी धकेल देते हैं। इस टाइप के जो सिंपल क्वेश्चन होते हैं वो भले ही आपको ज़्यादा आगे ना ले जाएं, लेकिन अगर आपने गलत कर दिया तो बहुत पीछे आप लोगों को फेंक देगा ये सिंपल क्वेश्चन, ठीक है। तो सिंपल क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। चलिए अब सॉल्व करते हैं। उसने बोला इंटरचेंज कर दो, तो कर देते हैं इंटरचेंज।
किसको कर देते हैं, छह और तीन को। तीन के बदले कितना लिख देते हैं, छह, छह के बदले लिख देते हैं तीन, बाकी तो कुछ हमने चेंज करना ही नहीं। यहाँ पे क्या आ जाएगा आपके पास, छह के बदले तीन, तीन के बदले छह, बाकी सब कुछ सेम रहेगा। माइनस एट डिवाइडेड बाय कितना हो जाएगा आपके पास, फोर। करो इसको कैलकुलेट, भाई इसको तो हम डायरेक्ट कैलकुलेट कर सकते हैं, यहां से काटेंगे कितना आ जाएगा आपके पास, टू आ जाएगा, बयालीस और दो चालीस, चालीस और तीन, अच्छा एक मिनट है, इसको काटेंगे कितना आ जाएगा आपके पास, दो आ जाएगा, फिर बयालीस, बयालीस में से दो गए चालीस, चालीस और तीन कहाँ गया आपका आंसर, फोर्टी थ्री। आंसर कितना हो जाएगा इसका, ए। बहुत बढ़िया, फोर्टी थ्री, बहुत बढ़िया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, फिर से आपके पास रीजनिंग का है, आपके बार हम कह सकते हैं कि रैंकिंग का है, या फिर आप सिटिंग अरेंजमेंट भी इसको समझ सकते हो। दो जने हैं एक्स और वाई, टोटल भी उसने बोला कि कितने व्यक्ति हैं, 47 व्यक्ति हैं, दो व्यक्ति हैं। स्टार्टिंग से एक चौदहवें स्थान पर है और लास्ट से एक कौन सा है, सत्रहवें स्थान पर। यदि वो अपना स्थान इंटरचेंज कर लेते हैं तो हमसे पूछा है कि जब इंटरचेंज हो गया, सब कुछ हो गया कंफर्म, तो एक्स का जो स्थान होगा, अब ऑब्वियस सी बात है अगर वो इंटरचेंज करेंगे तो एक्स का स्थान तो चेंज होगा ही होगा, तो वो चेंज वाला स्थान उसने पूछा है कि इन चारों में से कौन सा हो सकता है। फटाफट से बता दीजिए क्या हो जाएगा इसका आंसर। चलिए फटाफट से बता दीजिए, बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पर कुछ बेसिक सी चीज आपने ध्यान रखनी है बस, कि अगर इंटरचेंज करते हैं सिर्फ दो जने तो इसका मतलब क्या है, उनके बीच में जो स्थान होगा पहले भी उतना ही होगा, इंटरचेंज के बाद भी उनका स्थान उतना ही रहेगा। यानी एक जना जितना जंप करेगा ना, माना अगर वो दस लड़कों का जंप करता है तो भाई दूसरा अगर उसका प्लेस लेगा तो वो भी तो दस जनों का ही क्या करेगा, गैप लेगा। तो यहां पर सॉल्व करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं आगे से बोला है तो आगे का मतलब क्या होता है, लेफ्ट से। स्टार्टिंग कहां से होती है, लेफ्ट से स्टार्ट होती है, और ये कहां से स्टार्ट होता है, राइट से स्टार्ट होता है। यहां पर एक्स था, यहां पर कौन था, वाई था, जो जहां पर रहेगा उसको वहीं पे रखेंगे। क्या बोला उसने सबसे पहले कि एक्स जो है वो स्टार्टिंग से कौन सा है, फोर्टीन्थ स्थान पर है, और y जो है वो कौन से स्थान पर है, सत्रहवें स्थान पर है। इनके बीच में कितने भी बंदे हो सकते हैं फिलहाल के लिए। अब अगली कंडीशन हमारी क्या कह रही है कि जैसे ही वो इंटरचेंज करते हैं ना, y जो है, जो पहले लास्ट से कितना था, सेवनटीन्थ था, अब वो क्या हो जाएगा, लास्ट से थर्टी फोर, क्योंकि y जो है वो कहां पहुंच जाएगा, x के प्लेस पर। तो ये कहां पर पहुंच जाएगा, थर्टी फोर पहुंच जाएगा। और एक छोटी सी चीज हमने क्या बोली थी अभी कि अगर एक व्यक्ति जितने बंदों का गैप लेगा उतना ही दूसरा लेगा ना, क्योंकि स्थान तो सिर्फ दो ही जनों का चेंज हो रहा है। तो अब यहां पर देखो जरा, ये सत्रह से कहां पर पहुंच गया, चौंतीस। इसका मतलब इनके बीच के जो बच्चे बैठे हुए थे उसका इसने जंप लिया है। कितना जंप लिया है, प्लस सत्रह। अगर इसने प्लस सत्रह का गैप लिया है तो भाई इनके बीच में भी तो वही बच्चे थे, ये भी तो कितने का लेगा, प्लस सत्रह का ही गैप लेगा। तो सत्रह और सत्रह चौंतीस ये हो गया। तो वैसे ही चौदह और सत्रह अब की बार ये जो है वो लेफ्ट से कौन से स्थान पर पहुंच जाएगा, थर्टी वन स्थान पर पहुंच जाएगा। तो आंसर जो है हमारा वो कितना हो जाएगा, ए। ठीक है, तो ध्यान रखना कभी भी इस टाइप का अगर क्वेश्चन आता है तो जो लेफ्ट में उसको लेफ्ट में रखेंगे, जो राइट में उसको राइट में रखेंगे। एक बंदा जो गैप लेगा सेम टू सेम वैसा ही गैप क्या करेगा, दूसरा भी लेगा। चलिए बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अगला आ जाओ, मैथमेटिकल ऑपरेशन का ही है, बस यहां पर कुछ नहीं करना। ए बी सी डी जो अल्फाबेट लिखे हुए हैं, अगर हमने नंबर को सॉल्व करना है तो जब तक उनके बीच में साइन नहीं आएंगे तब तक हम उसको सॉल्व नहीं कर पाएंगे। यहां पर उनके बीच में साइन नहीं दे रखे हैं, यहां पर दे रखे हैं अल्फाबेट, लेकिन एक छोटी सी कंडीशन भी दे रखी है सबसे पहले कि भाई अगर आपको सॉल्व करना है तो अल्फाबेट को हटाओ, उनके बदले मैं जो आपको साइन दे रहा हूं वो साइन रखो। तो हर किसी का साइन है, जहां पर ए आएगा वहां पे प्लस रख दो, जहां पर बी आएगा वहां पे मल्टीप्लाई रख दो, जहां पर सी आएगा ये माइनस है, ठीक है ये माइनस है, जहां पर सी आएगा वहां पे माइनस रख दो, और जहां पर डी आएगा वहां पर क्या रख दो, डिवाइड रख दो। उसके बाद आपने बॉडमास का रूल फॉलो करवाना है और सिंपल कैलकुलेशन यहाँ पे कर देनी है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ पे डी है, डी के बदले यहाँ पे क्या रखना है आपने, डिवाइड रखना है। बी के बदले आपने क्या रखना है, मल्टीप्लाई रखना है। सी के बदले आपने क्या रखना है, माइनस रखना है। ए के बदले क्या रखना था यहाँ पे, प्लस रखना था। फिर बी आया, बी के बदले क्या रखेंगे, मल्टीप्लाई रखेंगे। ए आया, ए के बदले क्या रखेंगे, प्लस रखेंगे। और डी, डी के बदले क्या रखेंगे, डिवाइड रखेंगे। बस अब इसको हम क्या करते हैं, सॉल्व करना स्टार्ट कर देते हैं। सिंपल सा क्वेश्चन है, कर दो। चलो तेरह सत्ते इक्यानवे, यानी यहां पर कितना बचा, सात बचा। ब्रैकेट खुलेगा, मल्टीप्लाई तो पहले से ही दे रखा है, कितना हो जाएगा, आठ, माइनस पचास प्लस मल्टीप्लाई है, सोलह दूनी कितना हो जाएगा, बत्तीस हो जाएगा, प्लस डिवाइड का साइन है, ग्यारह नीम कितना हो जाएगा, निन्यानवे। बस अब इसको क्या करना है, सॉल्व करना है। तो सात अठे कितना हो जाएगा, छप्पन हो जाएगा, माइनस पचास प्लस कर दो इसको तो कितना हो जाएगा, फोर्टी वन हो जाएगा। तो इसका मतलब यहां पर अगर हम सॉल्व करेंगे तो यहां से हमें मिलेगा छह, ये फोर्टी वन है, छह और फोर्टी सेवन कितना, सॉरी छह और फोर्टी वन कितना हो जाएगा आपका, फोर्टी सेवन हो जाएगा। तो आंसर इसका कितना हो जाएगा, ए। क्लियर है? तो बच्चों फिलहाल आज के सेशन को इतना ही रखते हैं। मैथ्स और रीजनिंग आपकी फिलहाल चल ही रही थी। अब आपका जो नेक्स्ट सेशन होगा वो होगा साइंस का, जो लेंगे जमाल सर। सही तरीके से क्वेश्चन को पढ़ना, बहुत ही अच्छे अच्छे क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे, उनका पूरा का पूरा कलेक्शन लेकर आए हैं सर। तो अब यहाँ से कंटिन्यू करेंगे जमाल सर। मैं जमाल सर को बुलाता हूँ।
तो बच्चों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से। देखिए क्लास ये सैटरडे की आपकी स्पेशल क्लास होती है जिसमें हम पूरे हफ्ते जो भी हम पढ़ाते हैं उसको अकॉर्डिंगली फिर आप लोगों के सामने रखते हैं ताकि आपको एक आदत बनी रहे, ठीक है। तो चलिए अब बात करेंगे हम जनरल साइंस के क्वेश्चंस की। कहाँ है भाई मेरे क्वेश्चन, मैं ओपन कर लेता हूँ। जरा क्लास को शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, ठीक है। ओके चलिए चलिए बच्चों, आज के भी क्वेश्चन जो है सारे प्रीवियस ईयर के हैं। Good afternoon, good afternoon dear. Class को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। ओके, पूरे हफ्ते में अगर एक क्लास एक डेढ़ घंटा आप देते हैं पूरे हफ्ते में, डेली एक डेढ़ घंटा नॉन टेक्निकल को, तो डेफिनेटली आप लोगों को बहुत अच्छा होने वाला है। एग्जाम जैसी नोटिफिकेशन आएगा मजा आ जाएगा, तैयारी करने की जरूरत नहीं होगी अलग से। Good afternoon, good afternoon dear. चलिए शाबाश शाबाश बच्चों, पहला क्वेश्चन पढ़ेंगे। ऑक्टोपस किस संघ का उदाहरण है? What is the example? Octopus is example of which, of which phylum? चलिए आंसर दें, देखिए किसका आंसर सही होगा। ऑक्टोपस इनमें से किस फाइलम यानी कि किस संघ में आता है? क्वेश्चन बहुत सिंपल है और याद रखना सारे सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से हैं। आज कुछ क्वेश्चन मैंने एसएससी से भी लिए हैं ताकि आप लोगों को एसएससी की भी आदत हो जाए। चलिए शाबाश, क्लास को लाइक और शेयर कीजिए बच्चों, क्लास को लाइक और शेयर कीजिए और आ जाइए जल्दी मैदान में। आंसर दें फटाफट, फटाफट आंसर दें, ज्यादा मुश्किल क्वेश्चन नहीं है लेकिन क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं। आ जाइए बच्चों, चलिए शाबाश शाबाश। थ्री, अनिल कह रहे हैं थ्री, ओके अनिल कह रहे हैं थ्री, थ्री यानी कि ऑर्थोपोडा, ओके ऑर्थोपोडा कह रहे हैं। चलिए चलिए आंसर कीजिए, आंसर करो बच्चों। हाँ क्लास में लाइव रही है। फोर मोलस्क, हाँ मोलस्का बिल्कुल सही। देखो बच्चों ऑक्टोपस जो है वो मोलस्का होता है, मोलस्का, मोलस्का। एकिनोडर्मेटा, अगर इसका कोई एग्जाम्पल पूछता है ना आपसे एकिनोडर्मेटा, तो इसका आंसर देंगे आप sea cucumber, sea cucumber. Okay ये बहुत अच्छा एग्जाम्पल है इसका, याद रखना। यानी कि जो समुद्री में खीरे टाइप की शेप के कुछ वो होते हैं जानवर, तो वो जो है वो कहलाते हैं बच्चों आपके क्या, एकिनोडर्मेटा। ऑर्थोपोडा जितने भी इंसेक्ट्स हैं, जितने भी इंसेक्ट्स हैं, जैसे कि क्या होता है बच्चों, जैसे कि स्कॉर्पियन हो गया, स्पाइडर हो गया, ओके, ये सारे जीव जो हैं बच्चों ऑर्थोपोडा में आते हैं। ओके, मोलस्क ये हो गया, ठीक है। तो एक एग्जाम्पल दे देता हूं, पोरीफेरा फाइलम में सी स्पॉन्जेस आते हैं, ठीक है। हाँ स्नाइडारिया में क्या आता है बच्चों? सी एनिमोन आते हैं। ओके, प्लेटीहेलमिन्थिया में क्या आते हैं बच्चों? फ्लैट वर्म, चपटे जानवर जितने होते हैं। एनलीडा में बच्चों गोल कृमि जो होते हैं ना, गोल कृमि, राउंड वॉर्म, अर्थवॉर्म जैसे वो आते हैं। मोलस्क में बच्चों ऑक्टोपस आ जाता है। ऑर्थोपोडा में आठ टांग वाले जितने भी जीव हैं जैसे कि स्पाइडर, स्कॉर्पियो वगैरह, ये सब आ जाते हैं। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बच्चों। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन, पक्षियों में प्राय एक ही होता है। इस इन पार्ट्स में से, बॉडी पार्ट्स में से पक्षियों में कोई जो चीज है वो एक ही होती है। किडनी, लंग्स, टेस्टिकल्स या ओवरीज। चलिए बताइए, गुर्दे, लंग, टेस्टिस यानी कि वृषण, या फिर ओवरीज यानी कि अंडाशय। चलिए आंसर कीजिए बच्चों, आंसर करें, देखिए किसका आंसर सही होगा। फटाफट क्लास को लाइक और शेयर कर दीजिए बच्चों, शेयर करिए क्लास को ताकि सब बच्चों को पता चल जाए क्लास चल रही है। हाँ बताइए, पक्षियों के शरीर में ना इन अंगों में से जो है ना, ये अंग जोड़ों में होते हैं, किडनी, लंग, टेस्टिस, ओवरीज, ये जोड़ों में होते हैं, लेकिन कोई एक चीज ऐसी है जो अकेली होगी। उत्कर्ष कह रहे हैं ओवरीज, ओके, धीरज भी चार फोर्थ कह रहे हैं। हाँ देखिए, चाहे वो मनुष्य है, चाहे वो पक्षी है, चाहे वो मैमल्स हैं स्तनपाई, चाहे वो आपके चौपाए हैं, उन सब में जो है अंडाशय जो ओवरीज जो है बच्चों वो सिंगल ही होती है। ओवरीज जो है वो सिंगल ही होती है। क्या ऐसा कहना सही है? नहीं। देखिए मनुष्यों में दो ओवरीज होती है मादाओं में, ठीक है, स्तनपाई में दो ओवरीज होती हैं, लेकिन पक्षियों में सिर्फ और सिर्फ एक ओवरी होती है, एक अंडाशय होता है। याद रखना फीमेल ऑर्गन है। क्या है बच्चों? फीमेल, फीमेल ऑर्गन है। टेस्टिकल जो है वो मेल में पाए जाते हैं, मेल में, ठीक है, मेल में पाए जाते हैं। जो मेल आपका रिप्रोडक्शन ऑर्गन है उसमें दो टेस्टिस होते हैं। ठीक है बच्चों, ठीक है। अगला क्वेश्चन, नील गाय, ये देखिए ये नील गाय होती है। नील गाय इनमें से किस कुल में आएगी या किस फैमिली में आएगी बताइए? काउ, गोट, शीप या डियर। चलिए आंसर करें बच्चों, फटाफट आंसर करें बच्चों, क्या होगा? क्लास को लाइक और शेयर जरूर करते रहिए साथ साथ। नील गाय जो है इनमें से किस कुल में या किस फैमिली में आती है? काउ, गोट, शीप, डियर। देखिए कितने बच्चे इसका सही आंसर देंगे। चलिए शाबाश, आंसर करेंगे डियर। उत्कर्ष कह रहे हैं डियर, ब्रिजलाल ने भी डियर कहा है, ओके। बाकी भी बच्चे आंसर करें भाई, बाकी भी आंसर करते रहें, ठीक है। नील गाय एक, इसका देखिए नाम गाय जरूर है लेकिन एक्चुअली एक टाइप का हिरन ही है, और अक्सर आसपास के जंगलों में, खेतों में जहां पे लोग रहते हैं वहां पे भी नील गाय आ जाती है, ओके। तो ये एक्चुअली बिल्कुल सही है, हिरन कुल की है, हिरन यानी कि डियर जो होता है। कुछ बच्चे जो हैं काव से, क्योंकि यहां नील गाय लिखा है तो गाय कुल का बता सकते हैं, विच इज एक्चुअली रॉन्ग. इसका सही आंसर हिरन ही होगा, ये भी एक तरह का हिरन ही है, हिरन ही है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कीट नहीं है? इनमें से कौन इंसेक्ट नहीं है? बेडबग्स यानी कि खटमल, स्पाइडर मकड़ी, हाउस फ्लाई घरेलू मक्खी, मॉस्किटो मच्छर। देखिए कितने बच्चे आंसर देंगे इसका।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, कुछ होने ही नहीं देते खेत में। हाँ क्या करे भाई, जानवर है वो तो खींचेगा ही। अब उसका जंगल में खाना खत्म हो रहा है तो वो लोगों के खेतों की तरफ बढ़ रही है ज्यादातर, ठीक है। Which of the following is not an insect, इनमें से कौन एक इंसेक्ट नहीं है? बेडबग्स, खटमल, मकड़ी, स्पाइडर, हाउस फ्लाई, घरेलू मक्खी या मच्छर। चलिए बताइए बच्चों, कीट नहीं है, इंसेक्ट कीट नहीं है। देखिए कितने बच्चे आंसर देंगे। हाउस फ्लाई कह रहे हैं शिव पूजन, ओके। उत्कर्ष भी फ्लाई कह रहे हैं, धीरज भी फ्लाई कह रहे हैं, ओके ओके, ठीक है। अब ध्यान से सुनना बच्चों, ध्यान से सुनना। इंसेक्ट और ऑर्थोपोडा, ये ना ऑर्थोपोडा में सारे इंसेक्ट हैं, ऐसा नहीं है सारे, ठीक है, सारे इंसेक्ट हैं, सॉरी ऑर्थोपोडा में सारे इंसेक्ट हैं, लेकिन क्या सारे ऑर्थोपोडा इंसेक्ट हैं? नहीं, ऐसा नहीं है, ओके ठीक है। तो अब देखो यहां पर इंपॉर्टेंट चीज क्या है, बेडबग्स छह टांगे, हाउस फ्लाई छह टांगे, मॉस्किटो छह टांगे, स्पाइडर की आठ टांगे होती हैं ऑर्थोपोडा, लेकिन ये जो है बच्चों इंसेक्ट नहीं है Arthropoda, Arthropoda sorry spider insect नहीं होता, याद रखना, आता ऑर्थोपोडा में ही है लेकिन इंसेक्ट नहीं होता बच्चों, ठीक है, स्पाइडर इंसेक्ट नहीं होता। इसी तरीके से जैसे स्कॉर्पियो इंसेक्ट नहीं है बच्चों, कीट नहीं है वो, याद रखना, जीव है, याद रखना। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें ज्यादातर बच्चे जो है मुझे कंफ्यूज दिखाई दिए, ज्यादातर खटमल कीट है, घरेलू मक्खी कीट है, मच्छर कीट है, लेकिन मकड़ी जो है बच्चों ये कीट नहीं है, ऑर्थोपोडा में ही है लेकिन कीट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा बच्चों, याद रखिएगा। अगला question, white leg horn, white leg horn नाम का एक जीव होता है, ये एक्चुअली किसकी प्रजाति है? पैरट, तोता, पीकॉक, मोर, कॉक, मुर्गा, ओल्स यानी कि उल्लू। चलिए आंसर करें बच्चों इसका, फटाफट आंसर करें बच्चों। व्हाइट लेग हॉर्न इनमें से किसकी प्रजाति है या किसकी एक किस्म है? तोते की, मोर की, मुर्गों की या फिर उल्लुओं की? चलिए बताइए, या फिर उल्लुओं की। देखिए भाई कौन आंसर देगा, मुश्किल क्वेश्चन है क्योंकि नहीं पढ़ते हम, लेकिन ये रेलवे में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है, ये रेलवे में आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए चलिए आंसर कीजिए बच्चों। हाँ हाँ, शिव पूजन क्या करें, पंख नहीं होते इनके। हाँ बिल्कुल ये भी बात है, पंख नहीं होते, बिल्कुल सही शिव पूजन, वेरी गुड, ओके। चुप, फोर्थ पीकॉक। देखिए इसमें आप अंदाजा ही लगाएंगे, मुझे पता है, क्योंकि मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप लोगों को इसका आंसर नहीं पता होगा। रीजन क्या है? रीजन यह है कि आ, ये जो है इसके बारे में हम पढ़ते नहीं है, जानवरों की वैरायटी के बारे में नहीं पढ़ते, लेकिन क्वेश्चन आया हुआ था तो मैंने इसलिए रख दिया। ये याद रखना बच्चों, व्हाइट लेग हॉर्न एक प्रकार का मुर्गा है, एक प्रकार का मुर्गा है, याद रखना। ये वाला सफेद रंग का, ठीक है ना, सफेद रंग का। एक तो होता है वो लाल वाला, वो रेड हॉर्न होता है, वो सॉरी व्हाइट होता है, वो व्हाइट नहीं होता। व्हाइट में क्या होता है कि पूरी बॉडी तो व्हाइट होगी, लेकिन जो इसका हॉर्न है ये पूरा ताज है जो इसका, ये ये रेड कलर का होगा, नोटिस कीजिएगा, ठीक है। तो ये तो कॉमनली देखा ही होगा आपने, मुर्गा है भाई, खाया भी होगा बहुत लोगों ने। <laughs> चलिए अगला क्वेश्चन, आर्किया बैक्टीरिया जो होता है ना, आर्किया बैक्टीरिया वो इनमें से किस चीज को बनाने में काम में आता है? इथेन बनाने में, मीथेन बनाने में, एसिड बनाने में या फिर अल्कोहल बनाने में? चलिए आंसर दीजिए। हाँ नहीं मत पढ़ो उत्कर्ष, कुछ क्वेश्चन मत पढ़ो, सॉरी कुछ थियरी मत पढ़ो, क्वेश्चंस करेंगे बस उसके, क्योंकि ये वैरायटी वैरायटी के जो क्वेश्चन है ना, ये तो मान के चलो अगर एक लाख बच्चे एग्जाम दे रहे हैं ना, तो उसमें से एक का ही सही होगा, वो भी एक मतलब पांच छह का सही होगा तुक्के से। अब कितनी किस किस चीज की वैरायटी याद करोगे, तो उस चीज से अवॉइड करना है उस चीज को। हाँ अब बताइए, आर्किया बैक्टीरिया जो है बच्चों, वो इनमें से किसके प्रोडक्शन के लिए यूज होता है? इथेन के, मीथेन के, एसिड या अल्कोहल के? बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अल्कोहल, अल्कोहल, अल्कोहल। देखिए बच्चों आंसर आने शुरू हो गए हैं। हाँ तजबीर ने भी अल्कोहल कहा है, तजबीर। चलिए चलिए, हाँ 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 ठीक है ठीक है। देखो बच्चों अल्कोहल इसलिए लग रहा है आपको कि अल्कोहल लिखा हुआ है यहां पर, इसका सही आंसर है बच्चों मीथेन। मीथेन बनाने में आर्किया बैक्टीरिया का यूज होता है। कहां पढ़ लिया आपने अल्कोहल बनाने में? मीथेन जो कि एक फ्यूल गैस है, ओके, फ्यूल गैस है मीथेन, इसको बनाने में आपका आर्किया बैक्टीरिया महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। Very important question, very important, क्योंकि ये क्वेश्चन मैंने एसएससी में भी देखा है और ये क्वेश्चन मैंने आरआरबी में भी देखा है। ओके हाँ याद रखना बच्चों, याद रखना बच्चों, आर्किया बैक्टीरिया जो होते हैं वो मीथेन बनाने के काम में आते हैं, अल्कोहल नहीं, अल्कोहल बनाने के काम में नहीं आते। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, लाइकेन मिश्रित जीव है जो बने होते हैं। लाइकेन कंपोजिट ऑर्गेनिज्म है, आप सबको पता है। ये किस किस चीज से मिलकर बने होते हैं लाइकेन्स? चलिए आंसर दीजिए। बहुत आसान और बहुत बढ़िया और बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मैंने तो कोई एग्जाम देखा नहीं जिसमें एक बार ये क्वेश्चन ना पूछा गया हो, कम से कम एक बार तो पूछा गया है। ठीक है ठीक है, चलिए <laughs> हाँ शिव पूजन, चलिए चलिए आंसर दीजिए। लाइकेन किस किस से मिलकर बना होता है? फंगाई बैक्टीरिया से, या फंगाई एल्गे से, या फंगाई ब्रायोफाइटा, या एल्गी और बैक्टीरिया। चलिए आंसर दीजिए, आंसर दीजिए। ये क्वेश्चन कई बार आया है बच्चों। Lichen litmus paper, okay. F and A, F and A, F क्या हो गया भाई? Fungi and algae, okay okay. बाकी भाई क्या कहने, बी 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 बी, बिल्कुल सही है बच्चों। याद रखना लाइकेन जो है बच्चों बी फंगाई और एल्गी से बन-, मिलकर बना होता है, कवक और शैवाल से, कवक और शैवाल से मिलकर बना होता है। अब ये दोनों जो है ना एक दूसरे को और ऊपर अपनी जिंदगी निर्भर करते हैं, यानी कि इन दोनों की जिंदगी एक दूसरे के ऊपर निर्भर होती है। एक खाने का इंतजाम करता है, एक पानी का इंतजाम करता है, पोषक तत्वों का इंतजाम करता है। अब ये सवाल आप लोगों के लिए है कि कौन किस चीज का इंतजाम करता है, कौन किस चीज का इंतजाम करता है, आपको ये पता लगाना है। इन दोनों में से खाना कौन प्रोवाइड कराएगा, इन दोनों में से पानी और पोषक तत्व कौन प्रोवाइड कराएगा। इंपॉर्टेंट चीज है ये, आप लोगों को ये बताना होगा, आज खुद से ये देखना होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। इंसुलिन हार्मोन जो होता है वो किसको कन्वर्ट करता है? Fat into glucose, protein into glucose, glucose to glycogen या ग्लाइकोजन टू ग्लूकोज। चलिए आंसर दीजिए। Important question, very important question है, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, आंसर करें, आंसर करें बच्चों। जो वो होता है इंसुलिन, ठीक है, हार्मोन परिवर्तित करता है। डज इंसुलिन कन्वर्ट, हाँ बताइए किसको किस में परिवर्तित करता है इंसुलिन जो आपका हार्मोन है? फैट को ग्लूकोज में, प्रोटीन को ग्लूकोज में, या ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में, या ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में। ओके, उत्कर्ष कह रहे हैं सी, शिव पूजन भी सी कह रहे हैं, बाकी बच्चे भी आंसर करें भाई। आज बच्चे बिल्कुल भी क्लास में लाइव नहीं आना चाह रहे, आते ही नहीं है, छुट्टी हमें करनी चाहिए, छुट्टी वो लोग करते हैं ना। धीरज कह रहे हैं सी, ताजवीर कह रहे हैं सी, बिल्कुल सही है बच्चों, इसका सही आंसर है ग्लूकोज टू ग्लाइकोजन, यही इसका आंसर होगा, ग्लूकोज टू ग्लाइकोजन। समझ में आ गई बात? अब ग्लूकोज, ये सॉरी ग्लूकोज से ग्लाइकोजन बनता है बच्चों, याद रखना, किसकी मदद से? इंसुलिन की मदद से, इंसुलिन की मदद से। और अगर इंसुलिन बनना बंद हो जाती है तो ये ग्लूकोज हमारे शरीर में बढ़ने लगता है, और जब हमारे शरीर में ग्लूकोज बढ़ने लगता है तो हमें शुगर, जिसे कहते हैं मधुमेह नाम की एक बीमारी हो जाती है। फिर उसको कन्वर्ट करने के लिए हमें अलग से पेनिसिलिन के इंजेक्शन लेने पड़ते हैं, इंसुलिन सॉरी इंसुलिन के इंजेक्शन लेने पड़ते हैं। अगला क्वेश्चन, लैक्टोज बना होता है, लैक्टोज किससे बना होता है बच्चों? ग्लूकोज फ्रक्टोज से, या ग्लूकोज ग्लूकोज से, या ग्लूकोज गैलेक्टोज से, या फ्रक्टोज फ्रक्टोज से। चलिए आंसर दीजिए, यह भी अच्छा क्वेश्चन है, यह भी बढ़िया क्वेश्चन है। हाँ, लैक्टोज किससे बना होता है बच्चों? लैक्टोज किससे बना होता है? डायबिटीज, हाँ ठीक है, चलिए चलिए बच्चों आंसर दीजिए। लैक्टोज जो होता है वो किससे बना होता है? ग्लूकोज और फ्रक्टोज से, या ग्लूकोज ग्लूकोज से, ग्लूकोज गैलेक्टोज से, या फ्रक्टोज फ्रक्टोज से? आंसर करें बच्चों क्या होगा फटाफट। आंसर करेंगे बच्चों क्या होगा, शाबाश। A A C, okay 2 1। देखिए बच्चों, हाँ सॉरी, हाँ ये बना होता है बच्चों lactose, option number 3 glucose and galactose से, याद रखना बच्चों। देखिए ग्लूकोज होता है C six H twelve O six, simply ये क्या है बच्चों, शुगर है जो कार्बोहाइड्रेट में पाई जाती है, करेक्ट। गैलेक्टोज क्या होता है बच्चों, ये एक मोनोसैकेराइड है, इसका फॉर्मूला भी C six H twelve O six होता है। तो आप कहेंगे कि सर इन दोनों में फर्क क्या है? इन दोनों में फर्क ये है कि, अ, it is similar to glucose in structure but differ करती है हाइड्रोक्सिल ग्रुप की पोजीशन की वजह से। हाइड्रोक्सिल ग्रुप जो होता है ना, कार्बोहाइड्रेट सॉरी ग्लूकोज में कहीं और जुड़ा होता है, गैलेक्टोज में कहीं और जुड़ा होता है। तो यही बेसिक डिफरेंस है ग्लूकोज एंड गैलेक्टोज में, और कोई बेसिक डिफरेंस नहीं है। अच्छा फ्रक्टोज जो है उसे फ्रूट शुगर कहते हैं, फलों से मिलने वाली शुगर, इसका भी फॉर्मूला यही होता है। ये देखिए लैक्टोज, लैक्टोज बनी होती है बच्चों मिल्क में, मिल्क, ठीक है, हाँ मिल्क जो होता है बच्चों, ठीक है, तो लैक्टोज मिल्क में होती है, जैसे लैक्टोजन जो आता है बच्चों का पाउडर ना दूध का, तो इसका C twelve H twenty two O eleven होता है, याद रखना। ओके बहुत अच्छे भाई, चलिए अगला क्वेश्चन। हाँ, in which human organ are coliform bacterias are found. चलिए बताइए ह्यूमन के यानी कि मनुष्य के किस भाग में कॉलीफॉर्म नाम का बैक्टीरिया पाया जाता है, जिसे हम ई कोलाई भी कहते हैं बच्चों, ये भी सुन लीजिए, इसे हम ई कोलाई भी कहते हैं। ये बैक्टीरिया कहां पाया जाता है? आंतों में, यकृत यानी कि लीवर में, किडनी में या हार्ट में? चलिए बताइए। बिल्कुल फ्रक्टोज फ्रूट्स में पाया जाता है, सबसे ज्यादा मीठा होता है, सबसे ज्यादा मीठा, सबसे ज्यादा मीठा सैक्रीन। अच्छा आ, मैं श्योर नहीं उत्कर्ष, सबसे ज्यादा मीठा होता है या नहीं? हाँ वैसे यह है कि फ्रक्टोज सबसे ज्यादा मीठा शायद, हाँ सही कह रहे हो आप, फ्रक्टोज ही सबसे ज्यादा मीठा होता है। चलिए बताइए बच्चों, ई कोलाई, हाँ ई कोलाई कहां पाया जाता है? आ, बिल्कुल सही आंसर है बच्चों, आंतों में, आंतों में पाया जाता है, जो पाचन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, इसे कॉलीफॉर्म बैक्टीरिया कहते हैं बच्चों। बिल्कुल यूजफुल बैक्टीरिया, हाँ जो ही बिल्कुल सही वर्ड यूज किया आपने, this is the useful bacteria, ये यूजफुल बैक्टीरिया होता है। अगला क्वेश्चन, एंजाइम जो यीस्ट में होता है सुक्रोज को ग्लूकोज और ग्लूकोज को फ्रक्टोज में बदलता है। Which enzyme present in yeast converts sucrose into glucose and fructose? Important question है। सुक्रोज जो होता है उसको ग्लूकोज और फ्रक्टोज में कन्वर्ट करने के लिए कौन सा एंजाइम इस्तेमाल किया जाता है, ये क्वेश्चन है। चलिए आंसर दीजिए। इन्वर्टीज, लाइमेज, लाइजेज या आपका साइमेजेज। चलिए बताइए, साइमेजेज। चलिए बताइए, इन्वर्टीज, लाइमेज, लाइसेज या फिर साइमसेज। चलिए आंसर दे, देखिए कौन आंसर देगा इसका। फित, अ, नहीं नहीं, फीता कर्मी अलग है डियर। नहीं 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 नहीं, फीता कर्मी अलग है बेटा, वो तो बहुत, वो तो वो है बच्चों, परजीवी, पैरासाइट है वो तो हमारे पेट के अंदर बीमारी करता है, फ्लैट वॉर्म, फीता कर्मी। हाँ चलिए आंसर दीजिए बच्चों, बढ़िया क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। हाँ चलिए चलिए, C, C A, okay two, option two भी कह रहे हैं। देखो बच्चों इसका आंसर ये तो सुना होगा आपने, इन्वर्टीज। इन्वर्टीज एक ऐसा एंजाइम है बच्चों जो सुक्रोज को ग्लूकोज और फ्रक्टोज में कन्वर्ट करता है। ठीक है, अब ये चीजें तो याद रखनी पड़ेंगी ना, ये चीजें याद रखनी पड़ेंगी डियर। नहीं बेटा लाइमेज नहीं है वो, लाइमेज नहीं, इन्वर्टीज है। हाँ, invertase is the correct answer. कोई बात नहीं, आप आंसर दे रहे हैं, दैट इज वेरी गुड, आपको पता चल रहा है कौन सा है। ठीक है, invertase is the correct answer, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Okay, A is the correct answer, A is the correct answer. ये यीस्ट में बस आपको ये याद रखना है, जो यीस्ट होता है ना, खमीर जिसे हम कहते हैं, खमीर क्या कहते हैं बच्चों, खमीर। खमीर में उपस्थित क्या चीज बच्चों, एक एंजाइम होता है जिसे हम इन्वर्टीज कहते हैं। अब इन्वर्टीज ही सुक्रोज को ग्लूकोज एंड फ्रक्टोज में कन्वर्ट करेगा। Okay, next, what is the temperature control centre in the human brain? हमारे मस्तिष्क में हमारी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल करने की एक कुंजी है, एक हिस्सा है, उस हिस्से को क्या कहते हैं बच्चों? पिट्यूटरी ग्लैंड, पीयूष ग्रंथि। हाँ चलिए बताइए बच्चों। हाई एनेसेफलान, ठीक है, हाई एनासेफलान या फिर हाइपोथैलेमस या फिर सेरेब्रम। चलिए आंसर दीजिए। हमारी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल रहे, सर्दी हो, गर्मी हो, बरसात हो, उसके लिए हमारे दिमाग का एक हिस्सा रिस्पॉन्सिबल है। That portion of your brain is known as. चलिए बताइए क्या आंसर होगा। चलिए बच्चों, चलिए चलिए, शाबाश। हाँ आंसर दें, सी सी सी, बिल्कुल सही बच्चों। और बिल्कुल, और, और बच्चे भी आंसर करें भाई। Hypothalamus is the correct answer. हमारे दिमाग का हाइपोथैलेमस सेंटर जो है वो हमारी बॉडी का टेम्परेचर कंट्रोल करता है। देखिए यहां पर होता है एक छोटा सा हिस्सा हाइपोथैलेमस, ठीक है, इसको अगर ध्यान से देखें तो कुछ इस तरीके का दिखाई देता है। और इस हाइपोथैलेमस के ठीक नीचे ये जो ग्लैंड है ये पिट्यूटरी है, यानी कि पीयूष ग्रंथि है।
और ऐसा नहीं है कि सिर्फ बॉडी टेम्परेचर कंट्रोल करता है, हमारी भूख, हमारी प्यास, हमारा शरीर में दर्द, थकान, गुस्सा और बॉडी का टेम्परेचर, ये सब हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है। जब इन चीजों में प्रॉब्लम आती है तो हाइपोथैलेमस में प्रॉब्लम मानी जाती है। ओके, समझ में आया बच्चों? तो this is pituitary gland and hypothalamus, इन दोनों को साथ में ही ट्रीट किया जाता है जब भी कोई प्रॉब्लम आती है। रुधिर परिसंचरण तत्व के खोजकर्ता कौन थे? Who discovered the blood circulatory system? चलिए आंसर दीजिए। हमारी बॉडी में जिस सिस्टम के थ्रू, ठीक है, ब्लड दौड़ता है, बहता है, फ्लो करता है, उसकी खोज किसने करी थी आप लोगों को यह बताना है। उसकी खोज किसने करी थी? रदरफोर्ड ने, डार्विन ने, विलियम हार्वी ने, वाटसन एंड क्रिक ने। आंसर क्वेश्चन, आंसर बहुत आ-, है, आसान है इसका। और ये क्वेश्चन याद रखना रेलवे में चार बार पूछा गया है, चार बार पूछा गया है। कैन यू बिलीव इट? चार बार, चार बार। इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सिंपल सा क्वेश्चन है कि रुधिर परिसंचरण तंत्र यानी कि ब्लड सर्कुलेटरी सिस्टम जो है उसके खोजकर्ता कौन थे, ये पूछा गया है। सिंपल सा क्वेश्चन। चलिए देखिए कौन आंसर देगा इसका। Who discovered the blood circulatory system? C C C, okay Harvey, C C William, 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 बिल्कुल सही बच्चों, William Harvey is the correct answer. इसमें ज्यादा कुछ सोचना नहीं है। मैं आपको फिर बता रहा हूं कि चाहे वो रेलवे का एग्जाम हो या एसएससी का, डिस्कवरीज बहुत पूछी जाती है, इन्वेंशन पूछे जाते हैं अक्सर, तो इसलिए इन्हें ध्यान से पढ़ते रहा करें, देखते रहा करें। अगला question, what, okay, sound device जो है हमारी बॉडी में वो क्या कहलाती है? यानी कि जो हमारी बॉडी में जो बोल रहा हूं, ये जो आवाज निकल रही है, ये किसमें से नि-, निकलती है बच्चों? ये किसमें से निकलती है बताइए बच्चों? लैरिंग्स से, फेरिक्स से, गोट या ट्रैकिया, श्वास नली जो होती है। चलिए आंसर दीजिए, आंसर दीजिए बच्चों, हाँ आंसर दीजिए बच्चों। लैरिंग्स, फेरिक्स, गोट या फिर ट्रैकिया यानी कि श्वास नली। चलिए बच्चों, Watson and Crick DNA, very good Utkarsh, बिल्कुल सही, वाटसन एंड क्रिक, हाँ बिल्कुल, हाँ ये भी पता कर लीजिए रदरफोर्ड ने क्या किया था बच्चों, रदरफोर्ड ने क्या किया था ये भी पता होना चाहिए, डार्विन ने क्या किया था ये भी, वाटसन एंड क्रिक ने क्या किया था ये भी, ये भी पता होना चाहिए, ठीक है। रदर, अर्नस्ट रदरफोर्ड कहाँ के वैज्ञानिक थे? न्यूजीलैंड के, जिन्होंने प्रोटॉन की खोज की थी। डार्विन ने क्या किया था बच्चों? डार्विन सिद्धांत दिया था, ठीक है, या सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट बताया था। वाटसन एंड क्रिक किसने किया था बच्चों? इन्होंने डीएनए की की थी, ओके। हाँ, अब ये पूछा है साउंड डिवाइस को क्या कहते हैं हमारे गले में। देखिए हमारे गले में क्या होता है बच्चों, यहां पर टंग होती है और यहां पे होता है एपिग्लोटिस। एपाइग्लोटिस जो होता है बच्चों, ये हमारी खाने की नली और श्वास नली को दोनों को अलग करता है, एक ढक्कन की तरह होता है जो सिर्फ एक तरफ खुल सकता है, दूसरी तरफ जो है नहीं खुल सकता, ओके।
अब इन ठीक है, इसके अलावा एक होता है सुप्राग्लोटिस, वोकल कॉर्ड होती है, ग्लोटिस होता है, सब ग्लोटिस होता है। इन सबको मिलाकर क्या कहते हैं बच्चों? लैरिंग्स कहा जाता है। क्या कहा जाता है? लैरिंग्स। और इसी को हम कहते हैं स्वर यंत्र, हमारे गले का स्वर यंत्र कहा जाता है बच्चों। तो लैरिंग्स, ये इसकी स्पेलिंग थोड़ी सी ऐसी लिखी थी, लैरिंग्स, ओके, ठीक है, हाँ ऐसे भी लिखा जा सकता है, ठीक है। Very good, very good dear Juhi, okay okay. तो हमारे शरीर का ध्वनि यंत्र होता है लैरिंग्स, यहां से आवाज निकलती है बच्चों, याद रखना। ये एसोफेगस है पीछे की तरफ, पीछे वाली एसोफेगस है और आगे वाली ट्रैकिया है। एक श्वास नली है, ठीक है, और एक ग्रास नली है, एक आपकी ग्रास नली है, याद रखिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। मानव शरीर की सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है बच्चों? सबसे छोटी हड्डी कौन सी है? नाखून, nails, stapes, okay, jaw bone, nasal bone या नाक की हड्डी। चलिए बताइए बच्चों, सबसे छोटी हड्डी हमारे शरीर में कौन सी होती है? कौन सी होती है सबसे छोटी हड्डी? आंसर करेंगे बच्चों, क्या होगा इसका आंसर बताइए। ए नेल्स, शशि कह रहे हैं ए, उत्कर्ष कह रहे हैं स्टेपिस, ओके, अनीश भी क्या कह रहे हैं? अनीश कह रहे हैं स्टेपिस, शिव पूजन भी स्टेपिस। हाँ भाई, जब इतने बच्चे कह रहे हैं तो मैं कैसे झुटलाऊं। बिल्कुल सही है बच्चों, स्टेपिस। हमारे कान में एक हड्डी होती है, कान में, ठीक है, कुछ इस तरह की, ये एक छोटी सी हड्डी होती है बच्चों, इसे स्टेपिस कहते हैं। अंदर की तरफ हमें दिख नहीं सकती, ओके, हाँ हमें दिख नहीं सकती। सबसे मजबूत हड्डी, सबसे मजबूत हड्डी जॉबोन, सबसे मजबूत हड्डी आई थिंक हमारी ये थाई होती है, ओके, आ, लेकिन हाँ जॉ बोन के बारे में मुझे कुछ याद नहीं आ रहा अभी, सुना है मैंने, याद मतलब पढ़ा है मैंने कहीं, लेकिन सबसे जो हमारी हड्डी मजबूत होती है फीमर होती है शायद, फीमर बोन। कान की हड्डी ये सबसे छोटी हड्डी होती है, इसके बारे में यह है, ओके। स्पॉन्जी जो हड्डियां होती हैं, बोन्स होती है, उन्हें क्या कहते हैं बच्चों? स्पॉन्जी हड्डियां जो होती है, स्पॉन्ज मतलब जब आप इन हड्डियों का क्रॉस सेक्शन देखोगे तो आपको छोटे छोटे होल दिखाई देंगे, छोटे छोटे होल दिखाई देंगे इनके क्रॉस सेक्शन, उसे कहेंगे स्पॉन्जी हड्डियां, ओके, स्पॉन्ज बोन्स। तो उन्हें क्या कहते हैं बच्चों? ऑस्टियोक्लास्ट, कॉर्क, कैंसेलस या ऑस्टोन्स। चलिए आंसर दीजिए, या ऑस्टोन्स।
हम्म हम्म जॉ बोन ही होगा। सबसे मजबूत हड्डी फीमर बोन होती है, फीमर लंबी होती है, बड़ी और मजबूत दोनों फीमर। चले हाँ देखो मैं बता दूंगा, जॉ बोन के बारे में मैंने सुना काफी मजबूत होती है, लेकिन शायद सबसे मजबूत यही है, है ना। चलिए चलिए बताइए बच्चों क्या होगा, क्या कहते हैं बच्चों से? कॉर्क और स्टोन। देखिए बच्चों एक हड्डी होती है, ये स्पॉन्जी बोन है, उसके ऊपर कॉम्पैक्ट बोन है। तो स्पॉन्जी जो बोन होती है उसे हम क्या कहते हैं बच्चों? उसे हम कहते हैं बच्चों कैंसेलस। क्या कहते हैं बच्चों? कैंसेलस। और जो हमारी इस कॉम्पैक्ट बोन होती है उसको हम कहते हैं बच्चों कोर्टिकल बोन, कोर्टिकल बोन कहते हैं बच्चों। ओके हाँ, इसका दूसरा नाम जो है वो ट्रेबिसुलर बोन भी है बच्चों, स्पॉन्जी बोन का ट्रेबेसुलर बोन भी कहा जाता है बच्चों, ठीक है। हाँ याद रखना इन दोनों के मिश्रण को हम नॉर्मली बोन कह देते हैं। ओके, इनमें जो है कॉम्पैक्ट बोन जो है, जो बिल्कुल ठोस होती है, वो बहुत हैवी होती है और वही ताकत देती है इसे। स्पॉन्जी बोन क्या होती है बच्चों? बोन मैरो वगैरह को एब्जॉर्ब करके रखती है। ओके ठीक है, सी आंसर है, सी, सी है आंसर। हाँ कैंसलस, वो मैं समझ गया तुम क्यों हंस रहे हो उत्कर्ष, क्योंकि वो थोड़ा डार्क हुआ हुआ है। ठीक है ठीक है, cancellous is the correct answer, वो डार्क हुआ हुआ है। ठीक है ठीक है ठीक है। चलिए अगला, अगला क्वेश्चन, थायराइड का क्या काम है? What is the function of thyroid? Thyroid जो ग्लैंड होता है उसका क्या काम होता है? थायराइड ग्लैंड का क्या काम होता है? आंसर कीजिए। थायराइड ग्लैंड का क्या काम होता है बच्चों, चलिए बताइए। Controlling blood pressure, controlling reproductive system, control of metabolism या बूस्टिंग इम्यूनिटी। चलिए सर, स्ट्रांग हड्डी फीमर ही होगी, गूगल करके आया हूं अभी। अच्छा हाँ यही होती है फीमर, इसे तोड़ना भाई महाभारत है, और अगर ये टूट जाए तो फिर किस पे खड़ा होगा, पूरी बॉडी का वजन लेके चलती है फीमर बोन। ओके हाँ बताइए, इसका आंसर दीजिए ना। थायराइड जो होता है, कभी कभार आपने देखा होगा थायराइड स्पेशली महिलाओं में काम करना सही से बंद कर देता है, तो क्या होता है कि अक्सर महिलाओं का वजन बढ़ने लगता है, ठीक है, और वो महिलाओं में क्या होता है बच्चों, एक और प्रॉब्लम हो जाती है कि उन बच्चों में संतान होने के चांसेस कम होते चले जाते हैं, ठीक है, क्योंकि मेटाबॉलिज्म सही से कंट्रोल नहीं हो पाता। ये देखिए, ये मेटाबॉलिज्म है जो कि सही से कंट्रोल नहीं हो पाता, तो third is the correct answer, <coughs> बिल्कुल सही आंसर है थर्ड।
अगला क्वेश्चन, जब हमें थकान होती है, ठीक है, जब हमें थकान होती है या हम सुस्त महसूस करते हैं तो इसका एक रीजन है, एक हार्मोन रीजन है इसका। उस हार्मोन को हम क्या कहते हैं बच्चों? एड्रेनालाइन, एडेनोसाइन, थायरॉक्साइन या सीरोटोनिन। चलिए आंसर दीजिए, अच्छा क्वेश्चन है। थकने पर सूजन आने लगती है, बिल्कुल सही कह रहे हो बेटा, सूजन भी आने लगती है, गला सूजने लगता है, है ना, बॉडी सही से काम नहीं कर पाती है। थायराइड तो बहुत खतरनाक चीज है, थायराइड चेक करवाते रहना चाहिए जब भी आपको समय मिले, साल में एक बार दो बार, ओके, चाहे वो मेल हो फीमेल हो, दोनों के लिए वो खतरनाक है। चलिए शाबाश, बी या डी कह रहे हैं, बी या डी, बी बी या डी, अच्छा मतलब टू और थ्री, नहीं टू और फोर। देखो बच्चों एड्रेनालाइन क्या होता है बच्चों, ये तो आपको पता है जोशीला हार्मोन होता है, ये तो जोश के लिए होता है, ओके ओके। एडिनोसाइन क्या होता है बच्चों? एडिनोसाइन, एडिनोसाइन हमारी बॉडी में तब निकलता है जब हम मेहनत कर रहे होते हैं, जब हम मेहनत कर रहे होते हैं। थायरॉक्सिन आपको पता है थायराइड ग्रंथि से निकलेगा, लेकिन ये जो सीरोटोनिन है ये तब जब ये निकलना स्टार्ट हो जाता है हार्मोन तो हमारी बॉडी थक जाती है, ठीक है, है ना, तो सुस्त हो जाती है। तो जब हम, हमें थकान नहीं होती, हमें जागने रहने के बाद सुस्त रहने का कारण हमारा जो हार्मोन बनता है वो क्या होती है बच्चों? हार्मोन। अब एक बात मैं आपको बताता हूं, बताता हूं कि बहुत ज्यादा थकान में नींद नहीं आती इसी एंजाइम, इसी हार्मोन की वजह से। जब आप बहुत थक जाते हो तो नींद नहीं आती, ओके, ठीक है, ठीक है, हाँ नॉर्मल बीमारी है, नॉर्मल बीमारी है, ठीक है। चलिए अच्छा, सीरोटोनिन बच्चों। अगला क्वेश्चन, ऑटोसोम्स की कुल संख्या, ऑटोसोम्स की कुल संख्या हमारी बॉडी में, ये तो बहुत आसान क्वेश्चन है और याद रखना ये रेलवे में कम से कम कुछ नहीं कुछ नहीं आठ बार पूछा गया है बच्चों, आठ बार ये क्वेश्चन पूछा गया। ऑटोसोम्स जिसमें एक पेयर सेक्स क्रोमोसोम का भी होता है, एक पेयर, ओके, तो एक्चुअली कितने होते हैं टोटल पूछा है। देखो कित, कौन कितने बच्चे इसका सही आंसर देंगे, कितने बच्चे इसका सही आंसर देंगे, चलिए बताइए बच्चों। ऑटोसोम्स 21 होते हैं, 23, 44 या 46, आपको आंसर देना है। अच्छा 23, उत्कर्ष का आंसर है 23, बाकी, बाकी 44 कह रहे हैं अनिल राठौड़, ओके ओके, 46, 23। ये देखो, अब देखो क्वेश्चन ऐसा है ना कि थोड़ा सा कंफ्यूज कर रहा है तुम्हें। वो पूछ रहा है कुल संख्या, वो ये नहीं पूछ रहा है कुल कितने जोड़े। अगर जोड़े पूछता तो आंसर 23 होता, लेकिन कुल संख्या पूछा है तो करेक्ट आंसर 46 होगा, 46 होगा। अनिल का आंसर सही है, धीरज का सही है। अगर वो पूछे कितने जोड़े होंगे तब आपको आंसर 23 देना होगा, अगर वो पूछे कुल कितने होंगे तो आपका आंसर 46 यानी कि 46 होगा। क्लियर? हाँ ठीक है। अरे नहीं बेटा, चलिए चलिए, हाँ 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 ठीक है ठीक है बेटा, ये ऑटोसोम्स पूछे, I am sorry, chromosomes total नहीं। सही आंसर 44 होगा, सही आंसर, ओ आई एम सॉरी, हाँ सही आंसर बच्चों इसका 44 होगा, बिल्कुल सही। हाँ भाई ये तो मैंने ध्यान ही नहीं दिया, ऑटोसोम्स पूछे हैं, बिल्कुल सही बच्चों, ऑटोसोम्स 44 होते हैं टोटल, क्योंकि 22 पेयर होते हैं। ट्वेंटी थर्ड पेयर जो होता है बच्चों वो सेक्स क्रोमोसोम्स का होता है, जिससे लिंग निर्धारण होता है, ठीक है, जिससे पता चलता है कि महिला है या पुरुष है। बिल्कुल बिल्कुल 20 ऑटोसोम्स होते हैं, 22 पेयर, और 1 पेयर ऑफ जो होता है वो सेक्स क्रोमोसोम होता है। तो 44 इज द करेक्ट आंसर, बिल्कुल सही आंसर बच्चों, शाबाश, वेरी गुड उत्कर्ष। जिन बच्चों ने भी 44 दिया दैट इज वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। अनिल ने भी 44 दिया है, वेरी गुड, ठीक है। चलिए चलिए बच्चों बहुत बढ़िया। चलिए अगला क्वेश्चन, जीवाणुओं का रेस्पिरेशन साइट किसे कहते हैं? रेस्पिरेशन, श्वसन स्थल, श्वसन स्थल यानी कि जहां से श्वसन करते हैं जीवाणु। बहुत अच्छा क्वेश्चन है। जैसे हमारे श्वसन स्थल क्या है बच्चों? हमारा श्वसन स्थल फेफड़े हैं। जीवाणु का क्या है? वहां ना फेफड़े हैं ना आपका नाक है, वहां एक्चुअली है क्या? वहां एक्चुअली है क्या बच्चों? चलिए चलिए आंसर करें भाई, आंसर करें इस क्वेश्चन का। बैक्टीरिया का जो श्वसन स्थल होता है वो क्या कहलाता है? एपिसोम, माइक्रोसोम, मीजोसोम या राइबोसोम? चलिए बच्चों शाबाश, आंसर करें। अनिल कह रहे हैं फोर्थ राइबोसोम्स, ओके। उत्कर्ष कह रहे हैं मीजोसोम्स, ओके। आंसर करो भाई। जीवाणुओं में क्या है? वहां ना नाक दिखाई देती है, ना मुंह दिखाई देता है, ना फेफड़े दिखाई देते हैं, तो आखिर वो कहां से श्वसन करते हैं? जीवाणु जो होते श्वसन करते हैं, वायरस श्वसन नहीं करते। वायरस जो होता है ना वो श्वसन नहीं करते, याद रखिएगा। Mesosome is the correct answer, बिल्कुल सही बच्चों, मीजोसोम। सिर्फ उत्कर्ष ने आंसर दिया है इसका, तो यानी कि ये क्वेश्चन ऑटोमेटिकली इंपॉर्टेंट हो जाता है जब आपको किस उस क्वेश्चन का आंसर नहीं पता, और ये क्वेश्चन कई बार एग्जाम में पूछा गया। Mesosome is the correct answer, बिल्कुल सही बच्चों। मीजोसोम जो होता है बैक्टीरिया में वो स्थान है जहां से वो सांस लेते हैं, रेस्पिरेशन करते हैं, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड को छोड़ते हैं। समझ में आ गई बात? बिल्कुल बिल्कुल बच्चों बिल्कुल ठीक है। राइबोसोम तो बेटा एक उसका पार्ट है सेल का, आपको पता है सेल का एक पार्ट है बच्चों, ठीक है। तो चलिए बच्चों ये क्वेश्चन यहां पर होते हैं समाप्त। अब मैम आएंगी जनरल अवेयरनेस के कुछ क्वेश्चन लेकर, बने रहिए क्लास में, क्लास को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा, ठीक है। चलिए ओके।
Hello hello, good afternoon student, स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। तो बच्चे थोड़ी सी सांस ले लीजिए, अभी तक जिस तेज़ी से आप लोग जा रहे थे थोड़ा सा ब्रेक लगा लीजिए, ठीक है। जनरल अवेयरनेस के क्वेश्चन आप सभी के सामने होंगे। Good afternoon, good afternoon, good afternoon बच्चे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है आप सभी के सामने, जल्दी से आंसर करिएगा। संविधान से रिलेटेड प्रश्न है बच्चे, पॉलिटी का प्रश्न है। संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार किस प्रकार का अधिकार है? सामाजिक अधिकार है, कानूनी अधिकार है, मौलिक अधिकार है, या फिर आपका डायरेक्टिव प्रिंसिपल है? बताइए जल्दी से। संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार, राइट टू प्रॉपर्टी, राइट का, राइट टू प्रॉपर्टी जो है सामाजिक अधिकार है, कानूनी अधिकार है, मौलिक अधिकार है, या फिर आपका डायरेक्टिव प्रिंसिपल है, यानी कि निर्देशक, नीति निर्देशक सिद्धांत है। किस प्रकार का है बताएं। Right to property, right to property बच्चे, इससे आपको दो तीन प्रश्न पूछे जा सकते हैं। एक तो आपको 1978 याद रखना है। इस समय क्या हुआ था? इस समय आपका 44वां संविधान संशोधन हुआ था, और इस संशोधन में क्या किया गया था बच्चे, जो आपका राइट टू प्रॉपर्टी है इसे फंडामेंटल राइट से हटा करके क्या क्या, क्या कर दिया गया था, मौलिक अधिकार से हटा करके इसे कानूनी राइट यानी कि लीगल राइट, कानूनी अधिकार बना दिया गया था। तो अब जो है आपका किस प्रकार का है, अब आपका बच्चे आपका एक लीगल राइट है, ठीक है। किस प्रकार का है ये आपका लीगल राइट है। और अगर पूछा जाए कि कौन से आर्टिकल में आता है, तो अभी आपका ये है 300 का 1, ठीक है, 300 का ए या फिर 300 के 1 में आप, आपका अभी आता है। पहले आपका जो है कौन से अधिकारों के अंतर्गत आता था, पहले आपका फंडामेंटल जो राइट थे बच्चे, पार्ट 3 में जो आपके फंडामेंटल राइट आता है उसमें आपका 19 आर्टिकल है, 19 1 का एफ में आपका आता था पहले, ठीक है। अभी जो है आपका 300 के ए में आता है। तो इसके बारे में इतनी बातें आपको याद रखनी है, राइट टू प्रॉपर्टी, ठीक है। ये हो गया आपका लीगल राइट, ठीक है, कानूनी अधिकार।
अगला प्रश्न है करंट अफेयर का, कौन से राज्य ने सबसे पहले स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक पारित किया है? बताइए, इनमें से कौन सा ऐसा स्टेट है इंडिया का, इंडियन स्टेट है जिसके द्वारा आपका right to health bill pass किया गया है अपनी विधानसभा में? बताइए कौन सा स्टेट है, कौन सा स्टेट है जो कि भारत का पहला ऐसा राज्य बन गया है, पहला ऐसा स्टेट बन गया है जिसके द्वारा स्वास्थ्य का अधिकार नाम से एक विधेयक अपनी विधानसभा में पारित किया गया है। बताइए राइट टू हेल्थ बिल कौन सा स्टेट है बच्चे? Option number C Utkarsh, Rajasthan, Ranjan, option number C, option number C, very good. Option number C मतलब कि राजस्थान। राजस्थान बच्चे आपका सबसे पहला, भारत का सबसे पहला ऐसा राज्य बन गया है जिसके द्वारा स्वास्थ्य का अधिकार नाम से एक विधेयक लाया गया है। ठीक है, अगला प्रश्न है आपके सामने, नियंत्रक और लेखा परीक्षक की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? बताइए। कैग बच्चे, CAG, Comptroller and Auditor General of India, इन्हें किसके द्वारा अपॉइंट किया जाता है? वाइस प्रेसिडेंट हो गए आपके, पीएम हो गए, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हो गए या फिर प्रेसिडेंट, किनके द्वारा इन्हें नियुक्त किया जाता है? कैग, जल्दी से बताइए। CAG, Comptroller and Auditor General of India, CAG को इनमें से किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? किसके द्वारा नियुक्ति की जाती है इनकी? CAG, very good, president, president के द्वारा बच्चे इनकी नियुक्ति की जाती है। उसके अलावा आर्टिकल याद रखिएगा, अगर आर्टिकल पूछा जाए कैग कौन से आर्टिकल में आता है, बहुत बेसिक सी इंफॉर्मेशन है ये आपकी, 148, 148वें अनुच्छेद, भारत के संविधान का 148वां अनुच्छेद जो है हमें कैग के बारे में बताता है। ठीक है, और वर्तमान में इस पद पर जो बच्चे आपके हैं कंट्रोलर जनरल जो जनरल ऑफ इंडिया, इस बार जो वर्तमान में है उनका नाम भी याद रखिएगा, गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, इनका नाम क्या है आपका? गिरीश चंद्र मुर्मू। ठीक है, तो मुर्मू साहेब क्या है अभी? ये आपके बच्चे कैग हैं। वर्तमान में जो भारत के नियंत्रक और महालेखा परीक्षक हैं वो है आपके गिरीश चंद्र मुर्मू, याद रखिएगा। अगला है, कौन से राज्य में राजीव गांधी जल संचय योजना का दूसरा चरण शुरू हुआ है? ठीक है, तो आपको ये बताना है कि राजीव गांधी जल संचय योजना, ये जो स्कीम चलती है आपकी, ये कहाँ पर चलती है बताइए? वाटर कंजर्वेशन के लिए, वाटर कंजर्वेशन के लिए, जल संचय के लिए आपकी एक स्कीम चलती है राजीव गांधी के नाम से। आपको ये बताना है कि कौन से स्टेट में चलती होगी, बिहार में, ओडिशा में, सिक्किम में या फिर राजस्थान में, बताइए।
कहाँ पर चलती होगी ये? थोड़ा सा लॉजिकल क्वेश्चन है, कर सकते हैं आप लोग। ये जो आपकी स्कीम है बच्चे कहाँ पर चलती है? राजस्थान में, ठीक है। नॉन बीजेपी आपकी गवर्नमेंट है यहाँ पे, तो याद रखिएगा राजस्थान में आपकी ये स्कीम चलती है। और राजीव गांधी जल संचय योजना जो है इसका जो मोटिव है बच्चे, नाम में ही छुपा है जल संचय, अधिकतम संग्रहण, संरक्षण और पीने, पीने का जो पानी होता है उसकी उपलब्धता बढ़ाने के लिए क्या किया गया है, राजस्थान सरकार के द्वारा इस मुहिम को, इस योजना को लॉन्च किया गया है। और लॉन्च कब किया था बच्चे? 2019 में पहला फेज इसका आपका शुरू हो गया था और हाल ही में 2023 में इसका सेकंड फेज जो है शुरू कर दिया गया है इस राज्य सरकार के द्वारा, ठीक है। याद, याद रखिएगा आप, राजीव गांधी जल संचय योजना। अगला है आपका यूनिक्स, कंप्यूटर का क्वेश्चन है। यूनिक्स नाम का ऑपरेटिंग सिस्टम आमतौर पर कहां पर यूज किया जा सकता है, बताइए। यूनिक्स ये जो आपका ओएस है बच्चे, ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, ओएस है, ये आपका कहां पर इस्तेमाल किया जा सकता है? केवल लैपटॉप में, केवल सुपर कंप्यूटर्स में, या फिर सभी में, या फिर केवल डेस्कटॉप कंप्यूटर्स में, कहां पर इस्तेमाल किया जाता है बताएं, बताइए। लैपटॉप, सुपर कंप्यूटर, या फिर इन दोनों में, या फिर डेस्कटॉप कंप्यूटर, कहाँ कहाँ पे आपका यूनिक्स नाम का जो ऑपरेटिंग सिस्टम है वो इस्तेमाल किया जाता है या फिर इसका यूज किया जा सकता है? Utkarsh, all, Anil, option number D, desktop में ओनली। अच्छा याद रखिएगा, पहले तो आपको नाम याद रखना है कि यूनिक्स आपका क्या है बच्चे, यूनिक्स आपका एक मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है, ठीक है, मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम है। और ये जो है अलाउ करता है किसी भी, आप कोई भी कंप्यूटर सिस्टम अगर आप इस्तेमाल कर रहे हैं तो उस कंप्यूटर सिस्टम को एक से ज़्यादा लोग जो है एक ही समय पर इस्तेमाल कर सकते हैं। इस प्रकार की जो है फैसिलिटी ये ओएस, ये ऑपरेटिंग सिस्टम आपका प्रोवाइड करता है। और इसे जो है हम तीनों चीज़ों में, लैपटॉप में, सुपर कंप्यूटर्स में और डेस्कटॉप कंप्यूटर, तीनों जगह आप इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो यूनिक्स क्या चीज़ है और उसका जो है उसकी, अ, फंक्शन क्या है, क्या काम करता है, वो याद रखिएगा। इस ओएस का जो है, अ, प्लस पॉइंट क्या है वो आपको याद रखना है। अगला है आपका, किस राज्य के मुख्यमंत्री ने राज्य युवा नीति और युवा पोर्टल का अनावरण किया है, बताइए। राज्य युवा नीति और युवा पोर्टल बच्चे इसे याद रखिएगा, हाल ही में जो है इसे पीएम अवार्ड भी दिया गया है, पीएम पुरस्कार भी जो है इसे दिया गया है। बताइए किसका है ये, उत्तर प्रदेश का है, आंध्रा का है, मध्य प्रदेश का है या फिर हिमाचल प्रदेश का है?
जल्दी जल्दी बताइए। यूथ पोर्टल, युवा नीति और युवा पोर्टल कहाँ पर? यूपी में है, एपी में है, एमपी में है या फिर आपका एचपी में है? कहाँ पर है ये? वेरी गुड, कहाँ पर है बच्चे? एमपी, मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश की सरकार के द्वारा, राज्य सरकार के द्वारा ये आपकी योजना भी है, पॉलिसी भी है युवा नीति के नाम से, और यु, युवा पोर्टल भी है आपका, ठीक है। और इसे जो है आपका पीएम पुरस्कार भी दिया गया है 2023 का। अगला है आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा कहाँ पर है? हिस्ट्री का क्वेश्चन है बच्चे, थोड़ा सा उट पटांग सा क्वेश्चन है, बताइए लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा कहाँ पर है? लॉर्ड कॉर्नवालिस, लॉर्ड कॉर्नवालिस बच्चे जिन्हें आप लोग याद करते हैं हिस्ट्री में परमानेंट सेटलमेंट एक्ट के लिए, जमींदारी प्रथा के कारण, है ना, इन्हें जाना जाता है भारत में, भारत के इतिहास में जमींदारी प्रथा को लागू करने के लिए। लैंड सेटलमेंट के बच्चे आपके अलग-अलग प्रकार चलते थे, ठीक है। जो भूमि का बंदोबस्त किया गया था ब्रिटिश काल में, वो जो है आपके अलग-अलग प्रकार के भूमि बंदोबस्त चलते थे, उनमें से आपका एक आता है स्थायी बंदोबस्त। तो स्थायी बंदोबस्त को लागू करने वाले जो गवर्नर हैं या फिर जो वाइसराय हैं वो आपके लॉर्ड कॉर्नवालिस थे, ठीक है। इनका जो मकबरा है बच्चे ये कहाँ पर स्थित है? यहाँ पे देखिए, ये आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस का मकबरा है और ये आपका गाजीपुर यू, यूपी, ठीक है, उत्तर प्रदेश गाजीपुर में आपका ये स्थित है, याद रखिएगा इतना, ठीक है। और इन्हें जो है इतिहास में किस लिए जाना जाता है, किस लिए याद किया जाता है, वो है आपका स्थायी बंदोबस्त। सबसे ज्यादा स्थायी बंदोबस्त भारत की ब्रिटिश काल में जितनी भी भूमि थी बच्चे, जितना भी आपका लैंड एरिया था, उसमें से सबसे ज़्यादा जो है आपका लगभग 89% पे यही सिस्टम आपका चलता था, ठीक है। भूमि का बंदोबस्त जो है सबसे ज़्यादा भूमि पर आपका यही वाला बंदोबस्त चलता था। आप परमानेंट सेटलमेंट कह सकते हैं इसे, और हिंदी में कहा जाएगा स्थायी बंदोबस्त, ठीक है। और इसी के अंतर्गत जो है जमींदारी प्रथा भी आई थी, वो भी बच्चे आपका लॉर्ड कॉर्नवालिस का ही जो है उसे श्रेय जाता है, ठीक है। अगला है आपका पीएम मोदी ने वन वर्ल्ड टीबी समिट को कहां पर संबोधित किया है, बताएं जरा। One world TB summit, one world TB summit, ये मुझे बताइए कि ये जो आपका सम्मेलन हुआ है ये कहां पर हुआ है, जल्दी। नेट आपको स्लो हो गया है, वन सेकेंड। पीएम अवार्ड वाला, अच्छा ओके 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 ओके, वन सेकेंड, ठीक है, ये बच्चे जो आपका क्वेश्चन है राज्य युवा नीति, युवा नीति बच्चे आपका यूथ नाम से आपका युवा पॉलिसी या फिर यूथ यूथ प्रोग्राम आपका चला था, ठीक है, यूथ प्रोग्राम आपका चला था कहाँ पर, जम्मू कश्मीर में, जे एंड के में, उसे जो है आपका उस युवा कार्यक्रम को आपका मिला है पीएम पुरस्कार, ठीक है। तो ये एमपी वाला मत याद करिएगा, एमपी वाले को नहीं मिला है, ये आपका जम्मू कश्मीर में जो आपका यूथ प्रोग्राम युवा कार्यक्रम चलाया गया था जम्मू कश्मीर को बच्चे मिला है आपका पीएम पुरस्कार, ठीक है, पीएम पुरस्कार। अगला है आपका world one world TB summit, इसका आयोजन कहां पर किया गया है, कहां पर, वाराणसी, वेरी गुड, इसका आयोजन किया गया है आपका वाराणसी में, ठीक है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा एड्रेस किया गया था ये जो आपका समिट है, और यहाँ पे आपका प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या कहा है कि टीबी को, ट्यूबरकुलोसिस से भारत जो है पूरी तरीके से मुक्त हो जाएगा, कब तक, 2025 तक, ठीक है। उद्देश्य रखा गया है कि भारत जो है आपका ट्यूबरकुलोसिस मुक्त बन जाएगा 2025 तक। ये जो आपका सम्मेलन है बच्चे कहाँ पर हुआ था, वाराणसी में हुआ था, ठीक है, याद रखिएगा। अगला है आपका डोना पाउला, कौन से राज्य में स्थित सबसे प्रसिद्ध और आकर्षक स्मारकों में से एक है, बताइए जरा। डोना पाउला, डोना पाउला बच्चे इनमें से किसी एक स्टेट की अंदर जो है आपका एक मॉन्यूमेंट है, ठीक है। मॉन्यूमेंट का फोटो आप देख रहे होंगे, ये आपका मॉन्यूमेंट है, ठीक है, इस तरीके का मॉन्यूमेंट है। तो ये आपका कहाँ पर है, गोवा में है, तेलंगाना में, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश, सारे के सारे कोस्टल स्टेट है बच्चे। और यहाँ पे आप देख रहे होंगे कि समुद्र दिख रहा है आपका, ठीक है। तो बताइए आप कहाँ पर है ये डोना पाउला, कहाँ पर है बच्चे? Utkarsh, Goa, Anish, option number A, very good. Dona Paula आपका कहाँ पे है इनमें से, इनमें से बच्चे आपका है गोवा में, ठीक है। और ये आपका क्या है, सबसे प्रसिद्ध, यहाँ पर या गोवा में आपका सबसे प्रसिद्ध जो है आकर्षक है और स्मारक है, एक्चुअल में ये आपका क्या है, मॉन्यूमेंट, ठीक है, मॉन्यूमेंट है गोवा के अंदर। अब आपको बताना है कि कौन से राज्य ने मुसलमानों को दिए गए 4% आरक्षण को जो है आपका समाप्त कर दिया है, और इसे जो है दो प्रमुख समुदाय में मुसलमानों के अंदर बचे मुस्लिम जो आपके इस्लाम धर्म को मानने वाले लोग हैं उनके अंदर भी आपकी क्या है अलग अलग शाखाएं हैं। तो उसमें से जो है आपका, सॉरी यहाँ पे देखिए आपका न्यूज़ क्या है, इनमें से कोई एक स्टेट है उनके द्वारा क्या किया जाता था बच्चे, आपको पता है कि हर एक जो अल्पसंख्यक कम्युनिटी है हमारे देश में उन्हें क्या किया जाता है, आरक्षण दिया जाता है ना। तो यहाँ पे भी आपका मुसलमानों को 4% का आरक्षण दिया जाता था, इसे जो है आपका समाप्त कर दिया गया है, ठीक है। इन्होंने जो है मुसलमानों को दिया जाने वाला जो 4% का आरक्षण है वो समाप्त कर दिया है। और उसके बाद में बच्चे दो और, दो और आपके एक कम्युनिटी है, नॉन इस्लामिक है, ठीक है, नॉन इस्लामिक है। ये है आपका वीर शैव लिंगायत और दूसरा कम्युनिटी है आपका वोकलिगा, ठीक है। ये इन कम्युनिटी को क्या है, आरक्षण देने की बात की है। तो बताइए जरा ये कौन सा स्टेट है, कौन से स्टेट के द्वारा आपका किया गया है, ठीक है। न्यूज समझ में आ गई ना। पहले आपका इस्लाम, अ, इस्लामिक पिप-, इस्लामिक कम्युनिटी जो है इस स्टेट के अंदर, उनको जो है 4% का आरक्षण दिया जाता था, उसे समाप्त कर दिया गया और वो जो आपका 4% का आरक्षण था बच्चे, उसे जो है दो अलग कम्युनिटी में बांट दिया गया, दो दो परसेंट का, ठीक है। 2% का आपका वीरशैव लिंगायत का दिया जाएगा और 2% का आपको दिया जाएगा वोकालिगा कम्युनिटी को, ठीक है। ये सारी आपकी जो है रिलीजियस कम्युनिटी है, बहुत अल्पसंख्यक के बच्चे, ठीक है, बहुत अल्पसंख्यक हैं, याद रखिएगा। कौन से स्टेट है ये? ऐसा काम कब किए जाते हैं? जब क्या होने वाले रहते हैं, चुनाव, इलेक्शन, कर्नाटका, ठीक है, याद रखिएगा। कर्नाटका के द्वारा मुस्लिम रिजर्वेशन 4% था, उसे समाप्त कर दिया गया है और उसे जो है आपका फर्दर डिस्ट्रीब्यूट कर दिया गया है वीर शैव लिंगायत और <coughs> सॉरी वोकलिंगा कम्युनिटी में, याद रखिएगा। अगला है आपका राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस कब सेलिब्रेट किया जाता है, बताइए। ऊर्जा संरक्षण दिवस इंडिया के अंदर, नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे कब ऑब्जर्व किया जाता है इंडिया के अंदर, ठीक है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण डे बताएं, 2 अक्टूबर है, 6 अक्टूबर है, 14 दिसंबर है या फिर 12 नवंबर है, कब आता है ये आपका? भारत के अंदर बच्चे जो एनर्जी कंजर्वेशन डे आता है, याद रखिएगा ये आता है आपका 14 दिसंबर को, ठीक है, 14 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। अगला है, इनमें से कौन से देश ने एक्सरसाइज वायु प्रहार, एक्सरसाइज वायु प्रहार का आयोजन किया है, बताइए। एक्सरसाइज वायु प्रहार इनमें से कौन सी कंट्री के द्वारा इस एक्सरसाइज का, इस युद्ध अभ्यास का आयोजन किया गया है, बताइए। और ये बच्चे जो वायु प्रहार है ये आपका multi domain air land exercise, मतलब इसमें जो है आपकी जिस भी कंट्री के, जो भी कंट्री आप, आप आंसर करेंगे अभी, उस कंट्री के द्वारा जो है उसकी जो आर्म फोर्सेस होती हैं उनके द्वारा हिस्सा लिया गया होगा, ठीक है, एयर फोर्सेस के द्वारा, आर्मी के द्वारा हिस्सा लिया गया होगा। तो मल्टी डोमेन आपकी एक्सरसाइज है, वायु प्रहार के नाम से है, कहाँ किसके द्वारा किया गया है इसका आयोजन, कौन सा कंट्री है ये?
India, very good very good. India के द्वारा बच्चे नॉर्थ ईस्टर्न जो एलएसी वाला आपका आ, क्या है बॉर्डर है, किसके साथ में, चाइना के साथ में, ठीक है। तो लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पर क्या किया गया, वायु प्रहार नाम से आपका air land exercise, air land exercise मतलब कि इसमें इंडियन आर्मी के द्वारा हिस्सा लिया गया, प्लस इसमें आपका इंडियन एयरफोर्स के द्वारा भी हिस्सा लिया गया, ठीक है। और नाम क्या रखा है इसका, एक्सरसाइज वायु प्रहार, भारत के द्वारा इसका आयोजन किया गया था। अगला है आपका भारत का सबसे लंबा समुद्री तट कौन सा है, बताइए कौन सा बीच है, longest sea beach in India, बताएं। Aksa beach, Diu beach, Marine beach या फिर चपोरा बीच, बताएं बताएं कौन सा बीच है बच्चे, सबसे लंबी समुद्री तट रेखा वाला बीच इंडिया के अंदर कौन सा बीच है, कौन सा है ये? Option number C, very good, Marine beach Chennai के अंदर। कहां पर बचे? चेन्नई। और अगर वाटर बॉडी का नाम पूछा जाए तो ये आपका बे ऑफ बंगाल, मतलब कि बंगाल ऑफ बंगाल की खाड़ी, बे ऑफ बंगाल में आपका जो है ये समुद्री तट बनाता है, ठीक है। और सबसे लंबी समुद्री तट वाला आपका बीच है, याद रखिएगा मरीन बीच। आगे है आपका भारत और अफ्रीकी देशों के सेना प्रमुखों का पहला संयुक्त सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया था, बताइए। भारत का और अफ्रीकी देशों का, ठीक है, अफ्रीकन कंट्रीज बचे और इंडिया का आपका क्या किया गया, इनके जो भी आपके आर्मी के जो भी इनके देशों की सेनाएं होंगी और भारत की जो सेना है उनके जो प्रमुख होते हैं, सेना प्रमुख होते हैं, उनका क्या हुआ, पहली बार एक संयुक्त सम्मेलन हुआ, ठीक है। और ये सम्मेलन कहाँ पर हुआ है ये आपको पूछा है, कहाँ पर हुआ है बताइए, कहाँ पर हुआ है? भारत और अफ्रीकी देशों के सेना प्रमुखों का सम्मेलन। Very good very good, Pune, Utkarsh, very good बच्चे, ये आपका हुआ है पुणे में। कहाँ पर हुआ है? पुणे में, ठीक है, पुणे में हुआ है ये, याद रखिएगा। और यहाँ पे दो चीजें आपको याद रखनी है, एक तो बच्चे आपका एक्सरसाइज हुई है, संयुक्त जो ड्रिल होते हैं ना, संयुक्त युद्ध अभ्यास जिसे कहा जाता है, एक तो आपका उस तरीके से एक्सरसाइज हुआ है, एक्सरसाइज का नाम है आपका एफ इंडेक्स, एफ इंडेक्स, ठीक है। और एक हुआ है आपका क्या, एक आपका एफ इंडेक्स है, इसे आप कहेंगे एक्सरसाइज, ठीक है, संयुक्त युद्ध अभ्यास जिसे कहा जाता है। और दूसरा है आपका सम्मेलन, मतलब कि कॉन्फ्रेंस, ठीक है। तो कॉन्फ्रेंस में जो ये जो जिन्होंने जिन सेवा जिन सैनिकों ने जो है इस युद्ध अभ्यास में आपका हिस्सा लिया, या फिर जिन लोगों के द्वारा यहाँ पे हिस्सा लिया गया, जिन कंट्रीज के लोगों के द्वारा यहाँ पे हिस्सा लिया गया, उनके जो आपके सेनाओं के जो प्रमुख थे उनके द्वारा जो है सम्मेलन में हिस्सा लिया गया, ठीक है। समझ रहे हैं ना बात। यहाँ के जो आपकी आर्मी के बच्चे जो पर्सनल रहे होंगे, आर्मी पर्सनल रहे होंगे, ठीक है, वहाँ से अलग अलग जगहों से आपके टोटल जो है आपकी थर्टीन कंट्रीज थी, थर्टीन कंट्रीज से अफ्रीकन थर्टीन कंट्रीज थी और उनमें से आपके अलग अलग जगहों में से टोटल हंड्रेड पार्टिसिपेंट को चुना गया और उनके द्वारा जो है इस ड्रिल में हिस्सा लिया गया, ठीक है। उसके बाद जो है आपके तेरह देश थे, तेरह में से जो है दस देशों के, तेरह में से दस देशों के आर्मी चीफ जो है यहाँ पे हिस्सा लेने आए थे कॉन्फ्रेंस में, ठीक है। तो दोनों चीजें आपकी लगभग सेम ही है, एक आपका कॉन्फ्रेंस है, एक आपका ड्रिल है और दोनों ही चीज आपकी पुणे में हुई है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, दोनों ही चीज आपकी कहाँ पे हुई है, पुणे में हुई है, ठीक है। और पहली बार जो है आपका ये इस तरीके से रहा, पहली बार जो है आपका इस तरीके से कोई कोई इतना बड़ा जो है इवेंट जो है इंडिया के अंदर हुआ है। पूरी तरीके से पूरा अफ्रीका ही आपका, अफ्रीकन पूरी कंट्रीज यहाँ पर रही, अफ्रीकन कंट्रीज में से अलग-अलग पार्टिसिपेंट को चुना गया और उन्होंने जो है इस ड्रिल में हिस्सा लिया। और उसके अलावा एक आपका संयुक्त तो सम्मेलन हुआ जिन्होंने कि आपका इस सम्मेलन में, इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया, ठीक है, आर्मी चीफ के द्वारा यहाँ पे हिस्सा लिया गया। अब है आपका निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य जम्मू कश्मीर के से संबंधित नहीं है, बताइए। जम्मू कश्मीर यूटी, बताइए कौन सा संबंधित नहीं है बच्चे। एक आपका राउफ है, एक आपका धुमल है, एक आपका डांगी है, एक आपका हाफिजा है। कौन सा जो लोक नृत्य है वो जम्मू कश्मीर से संबंधित नहीं है, जम्मू कश्मीर से संबंधित नहीं है, नहीं है पूछा है, ठीक है, नहीं है पूछा है, ध्यान दीजिएगा। बताइए कौन सा नहीं है। ऑप्शन नंबर बी धूमल। चलिए देखिए बच्चे, इनमें से जो है डांगी, डांगी जो नृत्य है आपका वो जम्मू कश्मीर से रिलेटेड नहीं है। वैसे आप अगर देखेंगे तो डांगी भी आप अलग-अलग स्टेट में पढ़े जा, पढ़, पढ़ते हैं इसे, अलग-अलग स्टेट के जो ट्राइबल लोग होते हैं उनके द्वारा ही किया जाता है। लेकिन जो सबसे फेमस जो डांगी नृत्य है ना वो है आपका चंबा का डांगी, ठीक है। चंबा जो है आपका हिमाचल प्रदेश में आता है, हिमाचल प्रदेश में जो डांगी नृत्य किया जाता है सबसे ज्यादा प्रसिद्ध है, ठीक है। उसके अलावा राउफ जो है आप जम्मू कश्मीर में देखेंगे कंप्लीटली, धूमल भी आपका जो नॉर्थ ईस्टर्न एरिया है वहाँ पे एक दो स्टेट में और पाया जाता है, लेकिन ये भी बच्चे आपका जम्मू कश्मीर से भी रिलेटेड है और हाफिजा भी आपको जम्मू कश्मीर में देखने को मिलेगा, ठीक है, याद रखिएगा। तो डांगी जो नृत्य है आपका वो हिमाचल प्रदेश से रिलेटेड है, ठीक है। अगला है आपका बारहवें फोर्ब्स इंडिया लीडरशिप अवार्ड 2023 में जेन नेक्स्ट, जेन मतलब कि जनरेशन, ठीक है, ये कौन सा वाला जेन है, जनरेशन वाला, ठीक है। जेन नेक्स्ट एंटरप्रेन्योर अवार्ड किसने जीता है बताइए। Forbes India leadership award 2023, Forbes India leadership award 2023, इनमें से जेन नेक्स्ट एंटरप्रेन्योर अवार्ड किसने जीता है बताइए, बताएं जरा। करंट का क्वेश्चन है बच्चे, किसने जीता है ये पुरस्कार?
जेन नेक्स्ट किसने जीता होगा? नेहा मित्तल है, ईशा अंबानी है, रानी गोदरेज है या अनंत अंबानी है? मतलब कि आने वाले जो जनरेशन है उनके एंटरप्रेन्योर को दिया गया होगा, है ना। तो ये सारे के सारे वही हैं, उन्हीं का एग्जाम्पल है सारे के सारे, ठीक है। ये दिया गया बच्चे आपका ईशा अंबानी को। किसे दिया गया है? ईशा अंबानी को दिया गया है। ये जो है आपकी डायरेक्टर हैं रिलायंस रिटेल वेंचर्स की, ठीक है, R R V Reliance retail venture limited की आपकी डायरेक्टर हैं, सभी लोग जानते ही होंगे इन्हें। तो इन्हें जो है आपका बारहवें फोर्ब्स इंडिया लीडरशिप अवार्ड में आपका जेन नेक्स्ट एंटरप्रेन्योर का पुरस्कार दिया गया है, ईशा अंबानी। अगला है आपका विश्व क्षय रोग दिवस 2023 कब मनाया गया है? हर साल इसी दिन मनाया जाता है, बताइए जरा कब मनाया जाता है आपका tuberculosis day? World tuberculosis day कब ऑब्जर्व किया जाता है, कब सेलिब्रेट किया जाता है विश्व क्षय रोग दिवस? बताएं बताएं, थोड़े से दिमाग पे जोर डालिए। ट्यूबरकुलोसिस डे कब सेलिब्रेट किया जाता है ये? इसी दिन आपका सम्मेलन हुआ है ना, कहाँ पे? One world one TB, Varanasi में। कौन सा कब हुआ बच्चे आपका? ये आपका आता है मार्च 24 को, 24 मार्च को ट्यूबरकुलोसिस डे आता है आपका, वर्ल्ड ट्यूबरकुलोसिस डे है। और इस बार की जो इसकी थीम रही उसे याद रखिएगा, yes we can end TB, yes we can end TB, ठीक है, याद रखिएगा। हम क्या कर सकते हैं, टीबी को समाप्त कर सकते हैं। ये जो है इस बार का थीम रहा। और ये आपका जो दिन आता है वो आता है 24 मार्च को, ठीक है। चलिए आगे है आपका, किस अंतर्राष्ट्रीय बैंक ने ब्राजील के पूर्व राष्ट्रपति डिल्मा वामा रुसेफ को अपना नया अध्यक्ष नियुक्त किया है? बहुत इंपॉर्टेंट बच्चे आपके अपॉइंटमेंट है, जल्दी से बताइए इनमें से कौन से बैंक के नए अध्यक्ष के रूप में, नए प्रेसिडेंट के रूप में जो है आपका डिल्मा रुसेफ को चुना गया है, बताइए। डेज को याद करने का कोई ट्रिक नहीं है बच्चे, बस मंथली आप जो है जब आपका मंथ खत्म हो जाए तो पिछले महीने जो आपका बीत गया है महीना, उस दिन उस महीने में आपके जो इंपॉर्टेंट डेज हैं बस वही आपको याद रखना है, ठीक है। सारे रोज कोई ना कोई, सही कह रहे हैं, रोज कोई ना कोई डे आ जाता है आपका, सिर्फ इंपॉर्टेंट डेज को आप महीने के अंत में देख लीजिएगा।
और खास करके जब आपकी परीक्षा होगी ना, तो परीक्षा जिन महीनों में होती है, जिन महीनों में आपकी एग्जाम होती है वहाँ पे, और जैसे कि आपका ट्यूबरकुलोसिस डे है तो यहाँ पे बहुत बड़ा, ये आपका इंटरनेशनल जो है बच्चे इंटरनेशनल डे है, और इंटरनेशनल डे के अवसर पर भारत पे जो है आपका बहुत बड़ा सम्मेलन उस दिन आयोजित किया गया है। तो इस तरीके से जिनका सिग्निफिकेंस जो थोड़ा सा चर्चाओं में ज़्यादा रहते हैं, वो जो ज़्यादा फोकस में रहते हैं वो ज़्यादा पूछे जाते हैं, ठीक है। तो इसके लिए ज़रूरी है कि आप करंट अफेयर से थोड़ा सा अपडेट रहना है आपको, कौन कौन सा दिन पे जो है आपका कुछ ना कुछ कोई नई परियोजनाएं लॉन्च कर दी जाती हैं केंद्र सरकार के द्वारा या फिर किसी राज्य सरकार के द्वारा, ठीक है। कौन सा है ये? NDB, very good very good. Dilma Rousseff, अंतर्राष्ट्रीय बैंक के बचे डिल्मा रोसेफ को आपको क्या किया गया है? प्रेसिडेंट चुना गया है, अध्यक्ष चुना गया है। कौन से बैंक का? New development bank, NDB. NDB को आपका जो है पहले किस नाम से जाना जाता था? ब्रिक्स बैंक। ब्रिक्स जो कंट्री है बच्चे, ब्रिटेन, रशिया, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका, ये जो आपकी कंट्रियों का समूह है, ये जो इन देशों का समूह है ब्रिक्स, इनका जो बैंक था इसे आप पहले ब्रिक्स बैंक कहते थे। 2015 में स्थापना हुई है, ठीक है। शंघाई चाइना में इसका हेडक्वार्टर है। कहाँ पर है? शंघाई चाइना में इसका हेडक्वार्टर है। और इसके जो नए अध्यक्ष बने हैं, बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट ये आपकी अपॉइंटमेंट है, याद रखिएगा, दिल्मा रोसेफ। दिल्मा रोसेफ को जो है इस बार इन इसका अध्यक्ष बनाया गया है। तो एनडीबी पुराना नाम इसका ब्रिक्स बैंक है और ये स्थापित कब हुआ है? 2015 में कंप्लीटली जो है फंक्शन काम करने से शुरू कर दिया है। और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? इसका हेडक्वार्टर है आपका चाइन, चाइना में। चाइना में एक जगह है संघाई, यहाँ पे। अगला है आपका निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से बोर्ड को पसंद नहीं आया। अगला अगला प्रश्न, वन सेकेंड, चलिए आ गया। अरे भाई रुकिए रुकिए रुकिए, चलिए ये हो गया। यहाँ पे थे, आपको बताना है कि इनमें से, इन पर्सनैलिटीज में से कौन कौन ऐसा व्यक्ति है जो कि कभी भी भारत का उपराष्ट्रपति नहीं रहा है। बताइए जरा, बताइए, भारत का उपराष्ट्रपति नहीं रहा है, निम्नलिखित में से कौन कभी भी भारत का उपराष्ट्रपति नहीं रहा है? कौन सी पर्सनैलिटी है बच्चे? शंकर दयाल शर्मा, जसवंत सिंह, जाकिर हुसैन या फिर बी डी जत्ती। नाम बताएं।
भारत के उपराष्ट्रपति इनमें से कौन से व्यक्ति नहीं रहे हैं कभी भी? इसमें आपको सारे के सारे उपराष्ट्रपति याद होने चाहिए इंडिया के अंदर कौन कौन बना था कब कब। इनमें से बच्चे जसवंत सिंह है इंडियन पॉलिटिशियन, लेकिन ये कभी भी आपके उपराष्ट्रपति के पद पर नहीं रहे। शंकर दयाल शर्मा भारत के उपराष्ट्रपति रहे। जाकिर हुसैन जो है ये प्रेसिडेंट भी रहे और आपके प्रेसिडेंट भी रहे और आपके वाइस प्रेसिडेंट भी रहे, और बी डी जत्ती ये आपके वाइस प्रेसिडेंट रहे, ठीक है, उपराष्ट्रपति रहे। उसके बाद है आपका आईबीए महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप 2023 के 48 केजी वर्ग में किसने आपका गोल्ड मेडल जीता है, बताइए जरा। खिलाड़ियों का नाम तो सभी को पता होगा, है ना, लेकिन आपको थोड़ा सा अंदर घुस करके ऐसा पूछा गया है 48 केजी में किसने जीता है गोल्ड मेडल, बताइए। चार गोल्ड मेडल बचे इस बार इस टूर्नामेंट में इंडिया ने जीते हैं, ठीक है। चार गोल्ड मेडल के साथ में पहले नंबर पर भी रहा है भारत, ठीक है। दिल्ली में ये इसका आयोजन हुआ था। आपको ये बताना है कि 48 केजी में कौन जीता है। चार गोल्ड मेडल तो जीते हैं इंडिया ने, लेकिन 48 केजी में किसने जीता है वो बताइए, किसने जीता है? स्वीटी, मैरी कॉम, नेहा, नीतू घनघास, किसने जीता है? Preeti, option number D, Utkarsh, Sweety. अब इन खिलाड़ियों को अगर आपने देखा हो तो आपको लगाना, अंदाजा लगाना पड़ेगा किसका वेट है इनमें से 48 केजी किसने जीता है बच्चे? चलिए 48 केजी में जो है नीतू घंघास, 48 केजी में जो है नीतू घंघास ने जो है यहाँ पे आपका गोल्ड मेडल जीता है। इनके अलावा पहले तो टूर्नामेंट को देख लीजिए, आईबीए का वुमेन्स वर्ल्ड बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2023 हुआ कहाँ पे? ये हुआ आपका नई दिल्ली में। नई दिल्ली में हुआ। इंडिया ने चार गोल्ड मेडल जीते यहाँ पे, चार में से एक जो है नीतू घनघास ने जीता जो कि 48 केजी में बच्चे खेलती हैं। उसके अलावा दूसरा जीता लोवलीना बोरगोहेन ने, ये खेलती हैं 75 केजी में। उसके बाद है निखत जरीन, इनका भी पूछा जा सकता है, बहुत इंपॉर्टेंट प्लेयर है बच्चे, 50 केजी में खेलती हैं। उसके बाद है आपका स्वीटी बोरा, ये आपकी 81 केजी में खेलती हैं। स्वीटी बोरा किसने बताया था? डबल 81 केजी में खेलती हैं, ठीक है। तो चार जो है खिलाड़ियों का नाम याद रखिएगा, साथ में जो है इनका वेट भी याद रखिएगा, कौन से किलो, किलो वर्ग भार में ये खेल रही हैं, ठीक है। चलिए I think ये आज का लास्ट क्वेश्चन है। चलिए हो गया, लास्ट क्वेश्चन है बच्चे। I hope कि आपको कुछ ना कुछ सीखने को मिला होगा, कुछ नए क्वेश्चन देखने को मिले होंगे, कुछ नए कंफ्यूजन आए होंगे माइंड में, ठीक है, कुछ पुराना जो है याद आया होगा। चलिए फिर आज के सेशन को यहीं पे समाप्त करते हैं, मिलते हैं फिर किसी और सेशन में। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, बढ़ते रहिए, अपना ख्याल रखिएगा। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।